नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो में एलपी टेक्नीशियन स्पेशल साइंस जो sk jha sir का न्यू बुक आया है, इस बुक का सलूशन करने वाले हैं। अगर आप लोग इस बुक को पढ़ लेते हैं तो आपको प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पढ़ने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। इसमें एलपी टेक्नीशियन और रेलवे के तमाम एग्जामों का साइंस का क्वेश्चन दिया गया है, एक भी क्वेश्चन आपको रिपीट क्वेश्चन नहीं मिलेगा। तो आप लोग एलपी का तैयारी करते हैं या टेक्नीशियन का, तो आप लोग इस बुक को पढ़ सकते हैं। दोस्तों आज हम लोग इस बुक, बुक से केमिस्ट्री का chapter by chapter question solution करेंगे। दो वीडियो ऑलरेडी जो है वो अपलोड है, एक फिजिक्स का और एक बायोलॉजी का। मास्टर वीडियो दोनों का एक एक अपलोड है। अब अगर अभी तक आप लोग ये दो वीडियो नहीं देखे हैं तो आप लोग प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। हम लोग इस वीडियो में केमिस्ट्री का जो है चैप्टर बाय चैप्टर सोल्यूशन करने, करने वाले हैं। दोस्तों सारे क्वेश्चन जो है वो एलपी में पूछा हुआ है, तो आप लोग एलपी के एग्जाम से पहले एक बार इस बुक को ज़रूर पढ़ लीजिएगा। यह बुक बहुत ही बेहतरीन है, जो कि sk jha sir का आस पब्लिकेशन के द्वारा इस बुक को तैयार किया गया है। और ये बुक अगर आप लोग लेना चाहते हैं तो ये बुक सभी जगह उपलब्ध है, ऑनलाइन ऑफलाइन सभी जगह उपलब्ध है, तो आप कहीं से भी इस बुक को परचेज कर सकते हैं। अगर आप परचेज नहीं कर पाते हैं तो आपको हम इस बुक का फ्री सॉल्यूशन कराने वाले हैं, तो सभी लोग इस चैनल से जुड़ जाइए। चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों इस बुक में टोटल आपको 3500 क्वेश्चन प्लस जो है दिया गया है और सभी क्वेश्चन टीसीएस के लेटेस्ट पैटर्न पर और टीसीएस के द्वारा पूछा गया सारे क्वेश्चन चैप्टर बाय चैप्टर आपको मिलेगा और एनसीईआरटी का भी क्वेश्चन इसमें आपको मिलेगा। तो आप लोग इस बुक को एक बार जरूर पढ़ने की कोशिश कीजिएगा। आज हम लोग केमिस्ट्री का सोल्यूशन करने वाले हैं चैप्टर बाय चैप्टर, तो इस वीडियो को आप लोग अंत तक बने रहिएगा। और वो जो वो आ, दो वीडियो अपलोड है, एक फिजिक्स का एक बायोलॉजी का, तो वो भी वीडियो आप लोग एक बार ज़रूर देख लीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए केमिस्ट्री का पहला चैप्टर है छोटी छोटी मगर मोटी बातें, इससे भी क्वेश्चन पूछा गया है, तो आपको ये भी चैप्टर जो है वो पढ़ना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। उससे पहले दोस्तों आप लोग इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और नए हैं तो सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों सब्सक्राइब कीजिएगा तब जो है आपको नेक्स्ट वीडियो जैसे ही अपलोड होगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिलेगा। तो सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब जो है ज़रूर कर लीजिएगा ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन जो है वो आपको सबसे पहले मिले। इस चैनल पर आपको एनटीपीसी और ग्रुप डी एलपी संबंधित जितने भी बुक न्यू आएगा उसका सोल्यूशन आपको सबसे पहले मिलेगा। तो सभी लोग जो रेलवे की तैयारी करते हैं इस चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं चैप्टर वन।
देखिए यहाँ पे यानी प्रथम क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसने रासायनिक संयोजन के दो महत्वपूर्ण नियमों की स्थापना करके रसायन विज्ञान की नींव रखी थी? तो दोस्तों यहाँ पे एक और क्वेश्चन पूछेगा कि रसायन विज्ञान का पिता किसे कहते हैं या रसायन विज्ञान का नींव किसने रखा था? तो दोस्तों ये फ्रांसीसी वैज्ञानिक एंटोनी एल लेवोजियर ये रसायन विज्ञान का नींव रखा था और इसे ही रसायन विज्ञान का पिता भी कहा जाता है। ये कहाँ के थे? तो ये फ्रांसीसी रहने वाले थे, फ्रांस के रहने वाले थे और इसी ने रासायनिक जो विज्ञान है इसका नींव रखा था और इसे ही पिता कहा जाता है। चलिए इसे और क्वेश्चन संबंधित इससे संबंधित कुछ पॉइंट दिया गया है उसको भी हम लोग ध्यान में रखते हुए चलेंगे। देखिए नेक्स्ट पॉइंट है कि अर्नेस्ट रदरफोर्ड न्यूजीलैंड के भौतिकी शास्त्री थे जिन्हें परमाणु भौतिक के जनक के रूप में जाना जाता है। यानी परमाणु भौतिक के जनक रदरफोर्ड को जाना जाता है जो कि न्यूजीलैंड के रहने वाले थे। नेक्स्ट है कि इन्होंने परमाणु का सिद्धांत रदरफोर्ड मॉडल बनाया जो बताता है कि परमाणु में अत्यंत छोटे प्रसारित केंद्रक होते हैं और उनकी परिक्रमा द्रव्यमान रहित इलेक्ट्रॉन करते हैं। यानी परिक्रमा जो करते हैं वो इलेक्ट्रॉन करते हैं नाभिक के चारों ओर। इनकी नाभिकीय भौतिकी में योगदान के लिए 1908 में इन्हें नोबेल पुरस्कार जो है वो दिया गया है। यानी रदरफोर्ड का नोबेल पुरस्कार 1908 में दिया गया है और ये न्यूजीलैंड के रहने वाले थे। चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। दोस्तों आप लोग इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा और नए हैं तो सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस बुक का पूरे सोल्यूशन आपको सबसे पहले इस चैनल पर मिलने वाला है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि इलेक्ट्रॉन जो परमाणु का एक घटक है किसने खोज किया? तो इलेक्ट्रॉन का खोज हम सभी लोग जानते हैं जे जे थॉम्सन ने किया था। किसने? तो जे जे थॉम्सन ने इलेक्ट्रॉन का खोज किया था। प्रोटॉन का खोज किसने किया? तो गोल्डस्टीन या रदरफोर्ड देता है। जबकि न्यूट्रॉन का खोज पूछे तो जेम्स चैडविक ने किया था। यहाँ पे इलेक्ट्रॉन पूछा है तो इलेक्ट्रॉन का खोज जे जे थॉम्सन ने किया था। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा करेक्ट। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, रेडियो सक्रियता का आविष्कार किसने किया? तो इसका भी आंसर हम सभी लोग जानते हैं कि रेडियो जो सक्रियता है इसका आविष्कार हेनरी बेकुरल ने किया था। ऑप्शन इसका जो है सी करेक्ट हो जाएगा, यानी ऑप्शन सी यहाँ पे दिया गया है कि हेनरी बेकुरल ने रेडियो सक्रियता का आविष्कार किया। चलिए अगला क्वेश्चन है कि कौन सा नियम गैसों से संबंधित नहीं है? यानी कौन सा नियम जो गैसों से संबंधित नहीं है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? चलिए इसका आंसर देखते हैं, यानी फ्राइडे का नियम जो है ये गैसों से संबंधित नहीं है, तो ऑप्शन इसका डी करेक्ट हो जाएगा।
देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सा कथन जो है वो गलत है, जो कि एलपी टेक्नीशियन 2018 में पूछा गया है। तो प्रथम कथन है कि ठोस पदार्थ का आकार और निश्चित होता है। तो दोस्तों ये गलत है, ठोस पदार्थ का आकार और आयतन दोनों निश्चित होता है और गैस का अनिश्चित होता है। तो यहाँ पे ठोस पदार्थ का आकार निश्चित होना चाहिए, यहाँ पे अनिश्चित दिया गया है। तो प्रथम कथन जो है वो गलत है। नेक्स्ट है कि ठोस पदार्थ का आयतन निश्चित होता है, ये सही है। ठोस पदार्थ कठोर होते हैं, तो ये भी सही है। ठोस पदार्थ लगभग असंपीड्य होते हैं, तो ये भी सही है। ये प्रथम कथन जो है ये गलत दिया गया है। नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पे ठोस द्रव और गैस का कुछ उदाहरण दिया गया है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि उस प्रक्रिया को किस नाम से जाना जाता है जिनमें ठोस पदार्थ को गर्म करने पर सीधे वह गैस अवस्था में बदल जाता है। इन ठोस को गर्म करेंगे तो गैस में बदल जाएगा, इसे क्या कहते हैं? तो दोस्तों ये हम सभी लोग जानते हैं, उसे ऊर्ध्वपातन कहते हैं। जिसे कपूर को हम लोग गर्म करते हैं तो गैस बन जाता है, तो ये ऊर्ध्वपातन का उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डैश मध्यवर्ती तरल अवस्था में परागण यानी परागमन के बिना किसी तत्व को प्रत्यक्ष रूप से ठोस से गैस अवस्था में परिवर्तन करने की प्रक्रिया है। तो दोस्तों यहाँ भी ऊर्ध्वपातन हो जाएगा, यानी ठोस से गैस कह रहा है तो ऊर्ध्वपातन हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर जो है वो यानी बी हो जाएगा, ऊर्ध्वपातन हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट है कि सामान्यतः पदार्थ की अवस्था के भौतिक वर्गीकरण में डैश अवस्था को शामिल नहीं किया जाता है। यानी पदार्थ की अवस्था में, पदार्थ की अवस्था के भौतिक वर्गीकरण में किस अवस्था को शामिल नहीं किया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ये कोलाइडल। कोलाइडल को जो है वो शामिल नहीं किया जाता है, यानी पदार्थ की भौतिक अवस्था में कोलाइडल को शामिल नहीं किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सा कथन जो है वो गलत दिया गया है। प्रथम कथन है कि पदार्थ के कण स्थिर अवस्था में होते हैं। दोस्तों प्रथम कथन है ये जो कि एलपी में पूछा गया है फर्स्ट फेज में, तो ये कथन गलत है। नहीं कह रहा कि पदार्थ के कण जो है वो स्थिर अवस्था में होता है, तो ये जो कथन है ये गलत दिया गया है। जबकि नेक्स्ट कथन है कि पदार्थ के कण एक दूसरे को आकर्षित करते हैं, ये सही है। नेक्स्ट है कि पदार्थ के कण के बीच में रिक्त स्थान होते हैं, तो ये भी सही है। पदार्थ के कण बहुत छोटे होते हैं, तो ये भी सही है। प्रथम कथन जो है वो गलत दिया गया है। चलिए इसका नेक्स्ट पॉइंट है कि भारत के महान ऋषि कणाद के अनुसार सभी पदार्थ अत्यंत सूक्ष्म कणों से बने हैं जिसे परमाणु कहा जाता है। नहीं, भारत के जो महान वैज्ञानिक थे ऋषि कणाद, इसके अनुसार पदार्थ जो है वो अत्यंत छोटे कणों से बने होते हैं जिसे परमाणु कहा जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है कि ताप एवं दाब में परिवर्तन करके किसी भी पदार्थ की अवस्था को बदला जा सकता है, परंतु इसके आ, इसमें कुछ अपवाद भी है, जैसे लकड़ी, पत्थर, ये केवल ठोस अवस्था में ही रहते हैं। नहीं, लकड़ी को आप लोग ताप आ, ब, यानी ताप में परिवर्तन करके नहीं बदल सकते हैं, ना ही दाब दे के बदल सकते हैं। तो ये अपवाद में है। जल तीनों अवस्था में रहता है, जैसे ठोस अवस्था में बर्फ़ बनने पर जल जो है यानी बर्फ़ बनने पर ठोस अवस्था हो जाता है, जल द्रव अवस्था में रहता है और इसको गर्म करते हैं तो ये वाष्प अवस्था में चला जाता है। तो जल जो है तीनों अवस्था में यानी भौतिक के तीनों अवस्था में रह सकता है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि क्रोमेटोग्राफी की तकनीकी का प्रयोग होता है, जो कि एनटीपीसी 2016 में पूछा गया है। तो क्रोमेटो यानी क्रोमेटोग्राफी का प्रयोग जो है एक मिश्रण से अवयवी पदार्थ को अलग करने में प्रयोग करते हैं, यानी एक मिश्रण से अवयवी पदार्थ को अलग करने में क्रोमेटोग्राफी का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसे अन्य पदार्थों में नहीं बांटा जा सकता है, यानी किसे अन्य पदार्थों में नहीं बांटा जा सकता है, तो ये एटम हो जाएगा, यानी परमाणु को अन्य पदार्थों में नहीं बांटा जा सकता है। कौन अधात्विक खनिज है? कौन अधात्विक खनिज है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ये सिलिका जो है एक अधात्विक खनिज है। अगला क्वेश्चन है कि किस वैज्ञानिक ने पदार्थ की पांचवी अवस्था के लिए कुछ गणना की थी? किस वैज्ञानिक ने पदार्थ की पांचवी अवस्था के लिए आ, कुछ गणना किया था? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ये पदार्थ का जो पांचवी अवस्था है बोस आइंस्टीन, ये किसने दिया? तो सत्येंद्र नाथ बोस ने दिया था। ऑप्शन डी इसका करेक्ट हो जाएगा, जो कि एलपी 2018 में पूछा गया है। 1920 ईस्वी में भारतीय भौतिकी वैज्ञानिक वैज्ञानिक जो सत्येंद्र नाथ बोस था, इसने पदार्थ की पांचवी अवस्था के लिए कुछ गणना की थी। इस गणना के आधार पर अल्बर्ट आइंस्टीन ने बोस आइंस्टीन कंडेंसर कंडेंसेट के रूप में पदार्थ की एक नई अवस्था की यानी भविष्यवाणी किया था। प्लाज्मा की पहचान सबसे पहले क्रुक्स ट्यूब में की गई थी और इसका वर्णन सर विलियम क्रुक्स ने किया था। यानी प्लाज्मा जो है पदार्थ की चौथा अवस्था, इसका खोज है विलियम क्रुक्स ने किया था। नेक्स्ट है कि परमाणु व्यय परमाणु व्यय नाभिक किसने खोजा था? तो नाभिक का खोज जो है दोस्तों ये रदरफोर्ड ने किया था। नाभिक का खोज रदरफोर्ड ने किया है, तो ऑप्शन इसका एक करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट कि एटम में न्यूट्रॉन की खोज किसने किया? एटम में न्यूट्रॉन की खोज ये किसने किया है? तो जेम्स चैडविक ने जो है न्यूट्रॉन की खोज किया था। परमाणु में कक्षों को भरने का क्रम नियंत्रित होता है, यानी परमाणु में कक्षों कक्षों को भरने का क्रम जो है वो नियंत्रित होता है किसके अनुसार? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ये यानी ऑफ यानी ऑफ बाउ सिद्धांत, ऑफ ऑफ बाउ सिद्धांत के आधार पर जो है परमाणु की कक्षा जो है वो भरा जाता है। चलिए अगला पॉइंट है कि सितारों में प्लाज्मा बनने का कारण क्या है? यानी सितारों में जो है तारा में जो है प्लाज्मा बनने का कारण क्या है, जो कि एल पी दो हज़ार अठारह में पूछा गया है। तो दोस्तों ये सभी उच्च तापमान के कारण होता है, यानी तारा प्लाज्मा जो बनता है ये उच्च तापमान के कारण, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी उच्च तापमान के कारण जो है सितारों में प्लाज्मा बनता है।
नेक्स्ट पॉइंट है कि भौतिक एवं रासायनिक शास्त्र में प्लाज्मा आंशिक रूप से आयनीकृत एक गैस है जिसमें इलेक्ट्रॉन का एक निश्चित अनुपात किसी परमाणु या अणु के साथ बंधे होने के बजाय स्वतंत्र होते हैं। पदार्थ की चौथी अवस्था जो है वो प्लाज्मा है, अभी बताए थे आपको। पदार्थ की पांचवी अवस्था जो है ये बोस आइंस्टीन कंडेंसेट है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि सभी तत्वों के परमाणु का आकार होता है, जो कि एल पी दो हज़ार अठारह में पूछा गया है। तो सभी तत्वों के परमाणु का जो आकार होता है दोस्तों ये गोलीय होता है। ऑप्शन सी इसका करेक्ट हो जाएगा। कौन सा गैस द्रव और ठोस स्थिति में मुक्त रूप से मुक्त रूप में उपलब्ध होता है? कौन गैस ठोस और द्रव अवस्था में रहता है? तो अभी आपको बताए थे दोस्तों, ये हो जाएगा दोस्तों कौन सी गैस, यहाँ पे कौन सी गैस पूछा है जो द्रव और ठोस स्थिति में मुक्त रूप में उपलब्ध होता है। तो गैस है तो ये सी ओ टू गैस जो है ये द्रव और ठोस स्थिति में मुक्त रूप से उपलब्ध होता है, तो इसका आंसर सी ओ टू हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। ताप बढ़ाने पर सभी पदार्थों की विलेयता क्या होगा? तो ताप बढ़ाएंगे तो पदार्थ की विलेयता जो है दोस्तों ये कुछ पदार्थों की बढ़ती है और कुछ पदार्थों की घटती है, तो इसका आंसर डी हो जाएगा। कुछ पदार्थ की बढ़ती है और कुछ पदार्थ की घटती है। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण जो है ये रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है? तो रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में दोस्तों ये विद्युत सेल परिवर्तित करता है, जो कि रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। जबकि विद्युत हीटर जो है ये विद्युत ऊर्जा को ऊष्मा ऊर्जा में बदलता है और विद्युत पंखा जो है ये विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलता है और हेयर ड्रायर यानी हेयर ड्रायर विद्युत ऊर्जा को तापीय ऊर्जा और ध्वनि ऊर्जा में बदलता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन, शुष्क शुष्क सेल में जो ऊर्जा संग्रहित होती है वो कौन सा है? शुष्क ऊर्जा में जो ऊर्जा संग्रहित होती है वो कौन सा ऊर्जा है? तो वो रासायनिक ऊर्जा है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि कोई भी पदा कोई भी पदार्थ जो स्वयं को परिवर्तित किए बिना रासायनिक अभिक्रिया की दर को प्रभावित करने में समर्थ हो उसे क्या कहते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों उसे उत्प्रेरक कहते हैं। यानी कोई भी पदार्थ जो स्वयं को परिवर्तित किए बिना रासायनिक अभिक्रिया के दर को प्रभावित करता है उसे उत्प्रेरक कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस रासायनिक अभिक्रिया से ऊष्मा निकलती है? यानी किसी रासायनिक अभिक्रिया से, जिस रासायनिक अभिक्रिया से ऊष्मा निकलती है उसे डैश अभिक्रिया कहते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा?
तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऊष्मा क्षेपी, यानी जिस रासायनिक क्रिया से ऊष्मा निकलती है उसे ऊष्मा क्षेपी कहते हैं, जो कि एनटीपीसी में पूछा गया है। नेक्स्ट है कि ठोस पदार्थ, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को किस नाम से जाना जाता है? तो ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को हम सभी लोग जो है सूखी बर्फ के नाम से जानते हैं, जो कि एल पी दो हज़ार अठारह में पूछा गया क्वेश्चन है। यानी सूखी बर्फ को ठोस कार्बन डाइऑक्साइड कहते हैं। सी ओ टू इसका रासायनिक नाम है। सी ओ टू को शुष्क बर्फ कहते हैं। इसे शुष्क बर्फ इसीलिए कहा जाता है क्योंकि यह गैस ठोस होती है और बर्फ की तरह जो है वो दिखाई देती है, ठोस होती है और बर्फ की तरह दिखाई देती है। नेक्स्ट पॉइंट है कि यह मुख्य रूप से कूलिंग एजेंट के रूप में यानी कूलिंग करने के लिए प्रयोग करते हैं। कार्बन तत्व संकेत सी है, यानी कैपिटल सी होता है। कार्बन का परमाणु संख्या जो है वो छः होता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि कौन सी वस्तु मिश्र धातु नहीं है। कौन सी जो वस्तु है वो मिश्र धातु नहीं है? तो इसमें ब्रॉन्ज मिश्र धातु है, ब्रास मिश्र धातु है, स्टील भी मिश्र धातु है, जबकि जिंक जो है ये मिश्र धातु नहीं है। वायु की संघटक गैस समानता होती है, तो वायु की संघटक गैस जो है ये नाइट्रोजन और ऑक्सीजन होता है, तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है कि कौन यानी किस धातु को चाकू द्वारा आसानी से काटा नहीं जा सकता है? तो चाकू द्वारा किस धातु को नहीं काट सकते हैं? तो तीन धातु को हम लोग काट सकते हैं, सोडियम, लिथियम और पोटेशियम। इस तीन धातु को हम लोग चाकू से भी काट सकते हैं, जबकि एल्युमिनियम को हम लोग चाकू से नहीं काट सकते हैं। तो इसको आप लोग ध्यान रखिएगा, कहीं पे सोडियम देता है, कहीं पे लिथियम देता है और कहीं पे पोटेशियम आपसे पूछ लिया जाएगा कि कौन सी धातु को आसानी से हम लोग चाकू से काट सकते हैं। तो या तो सोडियम होगा, या अगर सोडियम ऑप्शन नहीं रहे तो लिथियम रहेगा, लिथियम नहीं रहेगा तो पोटेशियम रहेगा। तो इस तीनों का आप लोग ध्यान रखिएगा। धातु की विशेषताएं क्या है? तो धातु का जो विशेषता होती है, धातु जो है विद्युत एवं ऊष्मा का सुचालक होती है, सामान्यतः तापमान पर ठोस होती है और अपारदर्शी होती है तथा पॉलिश करने पर चमकती है। तो इसका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है कि कौन सी धातु सबसे हल्की होती है? तो सबसे हल्की धातु जो है वो लिथियम होती है, जिसकी परमाणु संख्या तीन होती है। नेक्स्ट की कौन सी धातु का तेल में रखना आवश्यक है? तो तेल में रखना जो है दोस्तों ये पोटेशियम को आवश्यक है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट हो जाएगा, पोटेशियम। नेक्स्ट है कि, कि निम्नलिखित में से विषम को पहचान कीजिए। चलिए वायु मिश्रण है, मिश्र धातु है, दूध भी मिश्रण है, जबकि जल जो है किसी का मिश्रण नहीं है या एक यौगिक है। तो जल एक यौगिक है, मिश्रण नहीं है, बाकी सभी जो है वो मिश्रण है। जल का सूत्र एच टू ओ होता है, यानी जल जो है हाइड्रोजन और ऑक्सीजन ऑक्सीजन के निश्चित अनुपात से बना यौगिक है, यानी जल जो है एक यौगिक है। वायु विभिन्न गैसों का मिश्रण है। वायु में मुख्यतः नाइट्रोजन और ऑक्सीजन होता है, वायु में नाइट्रोजन और ऑक्सीजन होता है। जबकि आदर्श गैस का संपीड़ितता जो है यानी संपीड़ितता कारक एक पॉइंट होता है।
चलिए, दूध उदाहरण है, तो दूध किसका उदाहरण है दोस्तों? तो दूध जो है ये इमल्सन यानी पायस का उदाहरण है। ऑप्शन सी इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट की वायु से नमी को अवशोषित करने की प्रक्रिया कहलाती है। तो वायु से नमी को अवशोषित अवशोषित करने की प्रक्रिया को जो है ये नियार्द्रीकरण कहते हैं, नियार्द्रीकरण कहते हैं। ऑप्शन बी इसका करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों अगर आप लोग को ये वीडियो पसंद आ रहा है तो आप लोग इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और जितने भी साथी पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं या पहली बार इस चैनल पर आए हैं वो सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि पूरे वीडियो यानी पूरे बुक का सोल्यूशन आपको आ, सबसे पहले नोटिफिकेशन मिले, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जो है वो ज़रूर कर लीजिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। चलिए, जल में सबसे कम घुलनशील गैस कौन सी है? जल में सबसे कम घुलनशील गैस कौन सी है? तो इसका आंसर हो जाएगा एन टू जो है ये जल में सबसे कम घुलनशील गैस है। नेक्स्ट है कि इनमें से कौन सा पदार्थ जो है वो फ्लोरेंस्ड यानी फ्लोरेंस्ड ट्यूब में उपस्थित गैसों की प्रकृति के आधार पर एक विशेष रंग के साथ चमकता है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ये प्लाज्मा, प्लाज्मा प्लाज्मा जो है एक विशेष रंग के साथ चमकता है। नेक्स्ट है कि कौन सा कथन जो है वो सही है? चलिए देखते हैं। यानी कथन सी जो है यानी जल ऑक्सीजन और हाइड्रोजन का यौगिक है, एच टू ओ यानी हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का यौगिक है, तो ऑप्शन सी जो है करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक मिश्र धातु किसका एक उदाहरण है? एक मिश्र धातु जो है ये किसका एक उदाहरण है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों, नहीं इसका उदाहरण हो जाएगा ठोस विलयन। एक मिश्र धातु जो है ठोस विलयन का उदाहरण है। सबसे कठोर प्राकृतिक पदार्थ पूछा है तो सबसे कठोर प्राकृतिक पदार्थ हो जाएगा दोस्तों हीरा। हीरा सबसे कठोर प्राकृतिक पदार्थ है। यह हीरे हीरे की विशाल आणविक संरचना के कारण है, जिसमें प्रत्येक कार्बन परमाणु सहसंयोजी सहसंयोजक बंधन के साथ चार अन्य कार्बन परमाणु में बंधे होते हैं। सहसंयोजक बंधन बहुत मजबूत होते हैं, यानी बहुत मजबूत होते हैं और इन्हें तोड़ने के लिए बड़ी मात्रा में ऊर्जा की आवश्यकता होती है। हीरे में कई सहसंयोजक बंधन होते हैं जो कठोर बनाते हैं, यानी कठोर बनाने के लिए सहसंयोजक बंधन होना चाहिए और हीरे में बहुत जो है अधिक मात्रा में सहसंयोजक बंधन होते हैं, इसलिए यह कठोर होते हैं।
नाइट्रोजन के निम्न ऑक्साइडों में से किसको लाफिंग गैस के रूप में जाना जाता है? तो लाफिंग गैस के रूप में N two O nitrous oxide को जानते हैं, तो ऑप्शन डी इसका करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन गैसों के अणुओं की विन्यास और गति का वर्णन करता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर दोस्तों ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी अणुओं अनियमित विन्यास में अनियमित गति करते हैं। अणु जो है अनियमित विन्यास में अनियमित गति करते हैं, तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट है कि गैसों का कौन सा गुण जो है इन्हें यानी सौहार्द बनाता है, यानी गैसों का कौन सा गुण इन्हें सौहार्द यानी सौहार्द बनाता है? तो इसका आंसर दोस्तों हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, इसका आंसर ए हो जाएगा, यानी संप्रियता, संप्रियता हो जाएगा, जो कि एनसीईआरटी एग्जाम्पलर का ये क्वेश्चन है। भाप अंगार गैस यानी वाटर गैस होती है, तो भाप अंगार गैस किसका मिश्रण है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ये C O plus S two, C O plus S two का मिश्रण है वाटर गैस। कौन सा ऊर्ध्वपातन कर ऊर्ध्वपातन कर सकता है? तो ऊर्ध्वपातन दोस्तों ये कौन कर सकता है? तो ये अमोनिया क्लोराइड हो जाएगा। ठोस से गैस में बदलता है अमोनिया क्लोराइड। निम्न प्रक्रम द्वारा कपूर आसानी से शुद्ध किया जा सकता है, तो कपूर को शुद्ध करने के लिए दोस्तों हम लोग ऊर्ध्वपातन करते हैं। स्टेनलेस यानी स्टेनलेस स्टील किसका मिश्रण है? तो स्टेनलेस स्टील जो है ये लोहा और क्रोमियम का मिश्रण है, तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है कि यदि अभिक्रिया के दौरान कोई पदार्थ हाइड्रोजन ग्रहण करता है तो इसे डैश कहते हैं, यानी अभिक्रिया के दौरान कोई पदार्थ हाइड्रोजन ग्रहण करते हैं तो उसे क्या कहते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों उसे अपचयन कहते हैं, ऑप्शन ए इसका करेक्ट हो जाएगा। पानी में निलंबित अशुद्धियों को प्रभावी ढंग से हटा सकते हैं, तो पानी में निलंबित अशुद्धियों को प्रभावी रूप से जो हटा सकते हैं रेत के माध्यम से फिल्टरिंग करने से, रेत के माध्यम से फिल्टरिंग करने से जो है इसे हटा सकते हैं। नेक्स्ट है कि इनमें से कौन सी विधि जो है वो जल को पंकिल जल से अलग करेगी, यानी कौन सी विधि जो है वो जल को पंकिल जल से अलग करेगी? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ये निस्यंदन, ऑप्शन डी हो जाएगा निस्यंदन। शीतल पेय में शामिल है, यानी शीतल पेय में क्या शामिल होता है? तो ये कार्बोनिक यानी कार्बोनिक एसिड हो जाएगा, ऑप्शन डी इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है कि आर्द्र वायुमंडल कम हो रहा था क्योंकि, यानी आर्द्र वायुमंडल कम हो रहा है, हो रहा था क्योंकि, तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ये हाइड्रोजन परमाणु सक्रिय थे और अधिक संख्या में थे, यानी आर्द्र वायुमंडल अगर कम होगा तो हाइड्रोजन परमाणु सक्रिय थे और अधिक संख्या में थे, तो इसका आंसर बी हो जाएगा करेक्ट।
नेक्स्ट है कि हाइड्रोजन का कौन सा समस्थानिक रेडियो सक्रिय है? हाइड्रोजन का कौन सा समस्थानिक जो है वो रेडियो सक्रिय है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ये टाइटियम, ऑप्शन सी इसका करेक्ट हो जाएगा टाइटियम। हाइड्रोजन में एक इलेक्ट्रॉन लेकर हीलियम का विन्यास प्राप्त करने की प्रवृत्ति होती है, इस प्रवृत्ति की समानता है। तो इस प्रवृत्ति का जो समानता होगा वो हेलोजन से होगा, यानी हेलोजन जो है, हीलियम जो है ये हेलोजन श्रेणी में आते हैं, तो इसका आंसर हेलोजन हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है कि भारी जल का रासायनिक फार्मूला को जो है वो क्या होता है? तो भारी जल का रासायनिक फार्मूला होता है D two O, option number B D two O हो जाएगा, जो कि ग्रुप डी 2018 में पूछा गया क्वेश्चन है। कौन सा एक रासायनिक परिवर्तन है? तो रासायनिक परिवर्तन कौन सा है? तो इसका आंसर हो जाएगा मक्खन का खट्टा होना रासायनिक परिवर्तन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है? तो रासायनिक परिवर्तन का जो उदाहरण है दोस्तों ये वायु में मैग्नीशियम तार का जलना जो है ये रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है। रासायनिक परिवर्तन होता है जब, नहीं रासायनिक परिवर्तन होता है जब, तो इसका आंसर हो जाएगा लोहे पर जंग लगना जो है रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जैव यौगिक समानता बनाता है, जैव यौगिक समानता बनाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ये निस्सहसंयोजी आबंध बनाता है, ऑप्शन डी इसका करेक्ट हो जाएगा। 12 डिग्री सेल्सियस पर जल की भौतिक अवस्था क्या होती है? तो 12 डिग्री सेल्सियस पर जो है जल की भौतिक अवस्था दोस्तों ये द्रव अवस्था अवस्था होती है, तो ऑप्शन इसका सी करेक्ट हो जाएगा, द्रव अवस्था। नेक्स्ट है कि कह रहा है कौन सा भिन्न को भिन्न है और भिन्न को चुनिए, तो इसमें हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर जो है डी, पीतल जो है ये मिश्रण है, तांबा और जस्ता का मिश्रण है, जबकि ये तीनों मिश्रण नहीं है, पीतल एक मिश्र धातु है। नेक्स्ट है कि पोटेशियम नाइट्रेट का प्रयोग मुख्यतः कहाँ पर होता है? तो पोटेशियम जो नाइट्रेट है इसका प्रयोग दोस्तों रासायनिक खाद में करते हैं, ऑप्शन डी इसका करेक्ट हो जाएगा। रासायनिक खाद में पोटेशियम नाइट्रेट का प्रयोग करते हैं। निष्क्रिय विलयन का पीएच मान कितना होता है? तो निष्क्रिय विलयन जो है इसका पीएच मान दोस्तों हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी सात, ऑप्शन बी हो जाएगा सात। निम्नलिखित में से किसमें परिवर्तन करके किसी पदार्थ को एक अवस्था से दूसरे अवस्था में परिवर्तित किया जा सकता है, यानी किसमें परिवर्तन करने पर एक अवस्था से दूसरी अवस्था में परिवर्तन किया जा सकता है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ये तापमान में, तापमान में परिवर्तन करने से किसी पदार्थ को एक अवस्था से दूसरी अवस्था में परिवर्तन किया जा सकता है, जो कि एलपी 2018 में पूछा गया क्वेश्चन है।
जबकि इसका नेक्स्ट पॉइंट है कि बादलों के वायुमंडल में तैरने के कारण जो है वो कम घनत्व यानी कम घनत्व के कारण जो है बादल वायुमंडल में तैरते हैं। लैंप की बत्ती में तेल ऊपर चढ़ने के कारण जो है केशिकत्व यानी ऊपर जो तेल चढ़ता है वो केशिकत्व के कारण। बर्फ के पिघलने से इसका आयतन जो है वो घट जाता है, यानी बर्फ को पिघलने से इसका आयतन घट जाता है। जबकि मिट्टी का तेल पानी के ऊपर इसलिए तैरता है क्योंकि उसका घनत्व पानी के घनत्व से कम होता है। अगला क्वेश्चन है कि पदार्थ का सबसे छोटा कण, तो पदार्थ का जो सबसे छोटा कण है दोस्तों ये हो जाएगा परमाणु। परमाणु जो है पदार्थ का सबसे छोटा कण है। ऐसे दो तत्व जिसमें इलेक्ट्रॉन की संख्या भिन्न भिन्न लेकिन जिनकी द्रव्यमान संख्या समान हो उसे क्या कहते हैं? यानी द्रव्यमान संख्या समान हो तो समभारिक कहते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा समभारिक, यानी डी ऑप्शन, यानी द्रव्यमान संख्या समान है इलेक्ट्रॉन संख्या भिन्न है तो उसे समभारिक कहेंगे। नेक्स्ट पॉइंट है जिन परमाणु संख्या तथा द्रव्यमान संख्या जिनका जिन परमाणु संख्या तथा द्रव्यमान संख्या भिन्न भिन्न हो परंतु उनके नाभिक में न्यूट्रॉन की संख्या समान हो, यानी न्यूट्रॉन की संख्या समान हो उसे सब न्यूट्रॉनिक कहते हैं। ऐसे ही तत्व के ऐसे परमाणु जिनमें प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन की संख्या समान होती है परंतु न्यूट्रॉन की संख्या भिन्न भिन्न होती है उसे समस्थानिक कहते हैं। यानी प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन की संख्या समान हो उसे समस्थानिक कहते हैं। समस्थानिक की परमाणु संख्या समान होती है, यानी समस्थानिक की परमाणु संख्या समान होती है परंतु परमाणु द्रव्यमान जो है वो भिन्न होता है। हाइड्रोजन की समस्थानिक जो है ये तीन है, प्रोटियम, ड्यूटेरियम और ट्राइटियम। प्रोटियम, ड्यूटेरियम और ट्राइटियम है, ये हाइड्रोजन के समस्थानिक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि समस्थानिक तत्व के वैसे परमाणु है जिनका, यानी समस्थानिक तत्व वैसे पर, वैसे तत्व है वैसे परमाणु है तो जिनका तो जिनका यानी समान परमाणु क्रमांक परंतु भिन्न द्रव्यमान हो, समस्थानिक जिसका परमाणु क्रमांक समान हो और द्रव्यमान संख्या भिन्न हो उसे समस्थानिक कहते हैं। कौन सा रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है? तो रासायनिक परिवर्तन का कौन सा उदाहरण है? तो ये सब्जियों को पकाने पर उसकी मुलायम हो जाना, ये समस्त रासायनिक परिवर्तन का जो है ये उदाहरण है। नेक्स्ट है कि जल का वाष्प में परिवर्तन कहलाता है। तो जल का वाष्प में परिवर्तन जो है ये भौतिक परिवर्तन कहलाता है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है कि कौन सा रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण जो है, यानी कौन सा रासायनिक परिवर्तन का जो है ये उदाहरण है, तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों यानी रासायनिक परिवर्तन का एकमात्र उदाहरण है ये दूध का खट्टा हो जाना, यानी रासायनिक परिवर्तन जिसको हम लोग एक बार यूज करने के बाद दोबारा यूज नहीं कर सकते हैं, वो रासायनिक परिवर्तन होता है। अगर दूध खट्टा हो गया तो पुनः दूध नहीं बन सकता है, तो ये ऑप्शन सी जो है वो रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है। जबकि बर्फ़ का गलना ये भौतिक परिवर्तन है, बर्फ़ के बाद पानी भी बन जाता है और पानी से फिर बर्फ़ बन जाता है, तो ये भौतिक परिवर्तन है। जबकि दूध का खट्टा होना ये रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि जब लोहे को नम हवा में रखा जाता है तो हाइड्रेटेड आयरन ऑक्साइड की एक लाल भूरे रंग की परत इसकी सतह पर जमा हो जाती है। इस लाल भूरे रंग की परत को कहते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों इसे जंग कहते हैं। यानी लाल भूरे रंग का जो परत बनता है उसे जंग कहते हैं। इस्पात संयंत्र की वात भट्टी में उत्पादित होने वाला लोहा किस नाम से जाना जाता है? तो इस्पात भट्टी में दोस्तों जिस लोहा का प्रयोग करते हैं वो पिग लोहा होता है। ऑप्शन सी इसका करेक्ट हो जाएगा, पिग लोहा। चलिए इस अगला क्वेश्चन है कि स्टील को वातावरणीय ह्रास से बचाने के लिए व्यापक रूप से प्रचलित जिंक कोटिंग की विधि है। तो जिंक लेपन करने की विधि को गैल्वेनाइजेशन कहते हैं, यानी गैल्वेनाइजिंग कहेंगे। जिंक लेपने से जो है वो इसके ऊपर जो है परत नहीं बनता है और जिंक लेपने की विधि को गैल्वेनाइजेशन कहते हैं। तो ऑप्शन इसका बी करेक्ट हो जाएगा। कांसा जो है वो किसका मिश्रण है? तो कांसा जो है ये तांबा और टीन का मिश्रण है। तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट हो जाएगा, तांबा और टीन। चलिए नेक्स्ट चैप्टर को हम लोग सोल्यूशन करते हैं। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लग रहा है आप लोग कमेंट के माध्यम से जो है ज़रूर बताइएगा, और जितने भी साथी नए हैं वो सभी लोग एक सब्सक्राइब जो है वो ज़रूर कर दीजिएगा, ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन जो है आपको सबसे पहले मिले और हमें भी मोटिवेशन मिले कि आप लोग सपोर्ट कर रहे हैं। तो आप लोग सब्सक्राइब करके जो है इस चैनल को सपोर्ट जो है वो ज़रूर कीजिएगा। चलिए अगला चैप्टर सॉल्यूशन करते हैं। चलिए अगला चैप्टर है परमाणु संरचना और सिद्धांत, और इसका प्रथम क्वेश्चन है कि एन एच फोर का होल ट्वाइस और एस ओ फोर के एक अणु में कितने परमाणु होते हैं, जो कि एल पी दो हज़ार अठारह में पूछा गया क्वेश्चन है। तो एन एच फोर यानी नाइट्रोजन जो है वो दो है, हाइड्रोजन जो है चार दूनी आठ हो जाएगा, और सल्फर जो है एक है, और ऑक्सीजन जो है चार है। तो सभी को हम लोग जोड़ेंगे तो इसका मान जो है वो पंद्रह हो जाएगा, यानी नाइट्रोजन दो, दो प्लस चार दूनी आठ प्लस सल्फर एक प्लस ऑक्सीजन चार, तो सभी को जोड़ेंगे तो आठ दो दस, एक ग्यारह, चार पंद्रह हो जाएगा इसका आंसर, यानी ऑप्शन बी इसका करेक्ट हो जाएगा।
चलिए, यानी परमाणु की कुल संख्या जो है वो पंद्रह हो जाएगा। और इसका प्रथम क्वेश्चन है कि अमोनिया क्लोराइड के एक अणु में कितने परमाणु होते हैं? अमोनिया क्लोराइड के एक अणु में कितने परमाणु होते हैं? तो दोस्तों ये हो जाएगा छः परमाणु होते हैं। ऑप्शन सी इसका, ऑप्शन डी इसका करेक्ट हो जाएगा। इसमें छः परमाणु होते हैं। किस यौगिक में सबसे अधिक परमाणु होते हैं? किस यौगिक में जो है वो सबसे अधिक परमाणु होते हैं? तो सभी को निकालने के बाद जो है दोस्तों इसमें बी आएगा, यानी S two S O four का जो है सबसे अधिक परमाणु होता है, यानी दो और एक तीन और चार सात हो जाएगा, यानी सात जो है इसमें सबसे अधिक मान हो जाएगा। सी ए ओ एच का होल ट्वाइस के एक अणु में कितने परमाणु जो है वो मौजूद रहता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? तो इसमें हो जाएगा दोस्तों यानी कैल्शियम का सी, यानी कैल्शियम का एक, ऑक्सीजन का जो है दो और हाइड्रोजन का दो, यानी दो दो चार एक पाँच, तो इसमें टोटल जो है पाँच परमाणु है। तो ऑप्शन जो है इसका सी करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है कि यदि क्रिप्टॉन की परमाणु संख्या छत्तीस है तो इसका इलेक्ट्रॉनिक जो विन्यास है कौन सा होगा? तो दो आठ अठारह छत्तीस, इस विधि से हम लोग निकालते हैं। तो इसमें हम लोग जोड़ेंगे तो इसका आंसर हो जाएगा यानी बी, दो आठ अठारह और आठ हो जाएगा, यानी आठ दो दस और अठारह अट्ठाईस और इसमें आठ जोड़ेंगे तो ये छत्तीस हो जाएगा। फार्मूला जो है सूत्र ये होता है दो आठ अठारह और छत्तीस। तो इसको आप लोग ध्यान रखिएगा। इसी विधि से हम लोग सभी क्वेश्चन निकालेंगे इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। नेक्स्ट है कि मान लीजिए किसी दिए गए परमाणु की संख्या सत्रह है तो इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होगा? तो सबसे पहले दो लेंगे, फिर आठ लेंगे, तो यानी आठ दो दस, अब कितना बचा? तो सात बचा, तो आठ दो दस सात सत्रह हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है कि एक तत्व एक तत्व का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो आठ दो है तो तत्व का नाम क्या होगा? तो आठ दो दस दो बारह, यानी बारह किसका होता है परमाणु संख्या? तो ये मैग्नीशियम का होता है, तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट हो जाएगा। यदि एक तत्व का परमाणु संख्या आठ है तो इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होगा? तो प्रथम छः होता है और इसमें जो बाकी रह गया है छः, यानी दूसरा आठ होता है, तो आठ नहीं लेके यहाँ पे छः लेंगे क्योंकि छः दो आठ हो जाएगा, तो दो और छः जो है इसका ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हीलियम को छोड़कर सभी नोबेल गैस के बाहरी सेल में कितने इलेक्ट्रॉनिक्स होते हैं? तो हीलियम के छोड़कर सभी बाहरी यानी नोबेल गैस के सभी बाहरी सेल में जो है आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो हीलियम में दो होते हैं, लेकिन हीलियम को छोड़कर सभी नोबेल गैस में आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो इसका आंसर यानी डी हो जाएगा। नेक्स्ट, जिस परमाणु की बाहरी कक्षा में इलेक्ट्रॉन की संख्या पूर्ण होती है उसकी संयोजकता जो है कितनी होती है? तो उसकी संयोजक संयोजकता जो है वो शून्य हो जाएगा। जिसका इलेक्ट्रॉन संख्या पूर्ण हो बाहरी कक्षा में उसका संयोजकता शून्य हो जाएगा, तो इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा।
नेक्स्ट पॉइंट है कि किसी परमाणु की विभिन्न कक्षाओं में चक्कर लगाने वाला इलेक्ट्रॉन की अधिकतम संख्या टू एन स्क्वायर होती है। इस फॉर्मूला से हम लोग इलेक्ट्रॉन की अधिकतम संख्या निकालेंगे, जहां एन जो है वो कक्षा की संख्या है। यानी किसी पदार्थ, किसी परमाणु की सबसे बाहरी कक्षा में आठ से अधिक इलेक्ट्रॉन जो है वो नहीं हो सकता है। यानी किसी बाहरी कक्षा में आठ से अधिकतम जो है संयोजी इलेक्ट्रॉन नहीं हो सकता है। हीलियम को छोड़कर अन्य सभी अक्रिय गैस की संयोजकता जो है वो शून्य होती है। यानी हीलियम को छोड़कर अन्य सभी अक्रिय गैस की संयोजकता जो है वो शून्य होती है। बाहरी कोष बाहरी कोष में उपस्थित इलेक्ट्रॉन की संख्या को डैश कहते हैं। तो बाहरी कोष में उपस्थित इलेक्ट्रॉन की संख्या को क्या कहते हैं? तो संयोजी इलेक्ट्रॉन कहते हैं। तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट हो जाएगा। किन तत्वों के बाहरी कोष में सात संयोजी इलेक्ट्रॉन होते हैं? तो सात संयोजी जो इलेक्ट्रॉन होते हैं दोस्तों ये हेलोजन में यानी सत्रहवां समूह में सात संयोजी इलेक्ट्रॉन होते हैं और अठारहवां जो होता है अक्रिय गैस समूह होता है और सत्रहवां हेलोजन समूह होता है। तो हेलोजन समूह में सात संयोजी इलेक्ट्रॉन होते हैं। नेक्स्ट है कि ओजोन के एक अणु में कितने परमाणु होते हैं? तो ओजोन के एक अणु में हम सभी लोग जानते हैं थ्री परमाणु होते हैं। इसका सूत्र होता है ओ थ्री। तो इसमें तीन परमाणु है, तो इसका आंसर बी हो जाएगा। ओजोन क्या है? तो ओजोन जो है दोस्तों ये ऑक्सीकारक है। ऑप्शन ए इसका करेक्ट हो जाएगा, ऑक्सीकारक। ओजोन का उपयोग कहाँ करते हैं? तो ओजोन का उपयोग दोस्तों हम लोग कहाँ करते हैं? तो कार्बनिक यौगिक को ऑक्सीकृत करने में, ब्लीचिंग में और जल के शुद्धिकरण तथा स्टरलाइजेशन में भी ओजोन का प्रयोग करते हैं, जो कि एलपी मेंस में पूछा गया क्वेश्चन है। तो इसका आंसर उपयुक्त सभी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। ओजोन का उपयोग हम लोग जल को कीटाणुरहित करने के लिए भी करते हैं, या जहां अधिक भीड़ होती है वहां वातावरण अधिक दूषित रहता है, ऐसी जगह की वायु को शुद्ध करने के लिए और सफाई हेतु ब्लीचिंग में भी ओजोन का प्रयोग करते हैं। जल के शुद्धिकरण में उद्योग क्षेत्र में रेशम और संश्लेषित कपूर आदि को बनाने के लिए भी ओजोन का जो है प्रयोग करते हैं। अगला क्वेश्चन है कि ओजोन में ऑक्सीजन की ऑक्सीकरण संख्या कितनी होती है? ओजोन में ऑक्सीजन की ऑक्सीकरण संख्या पूछा है, तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ये शून्य होता है, ऑप्शन बी हो जाएगा शून्य होता है। कौन सा तत्व कार्बन के समान श्रृंखला गुण प्रदर्शित प्रदर्शित करता है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों यानी सिलिकॉन, ऑप्शन डी हो जाएगा सिलिकॉन जो है वो समान श्रृंखला गुण जो है प्रदर्शित करता है, कार्बन के समान ही जो है सिलिकॉन प्रदर्शित करता है। नेक्स्ट कि अणु का गठन करने वाले परमाणु की संख्या को क्या कहते हैं? तो अणु के गठन करने वाले परमाणु की संख्या को परमाणु परमाणुविकता कहते हैं, ऑप्शन डी इसका करेक्ट हो जाएगा। सोलह ग्राम ऑक्सीजन में परमाणु की संख्या कितनी होती है? तो सोलह ग्राम ऑक्सीजन में जो है परमाणु संख्या यानी छः पॉइंट जीरो टू टू गुने दस पावर तेईस परमाणु होती है, तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट है कि यह देखते हुए कि ऑक्सीजन के एक मोल परमाणु का वजन सोलह ग्राम है तो ओजोन का अणुभार कितना होगा? तो ओजोन का अणुभार जो है वो अड़तालीस ग्राम मोल होगा, यानी ऑप्शन सी इसका करेक्ट हो जाएगा। ओ थ्री होता है, जबकि एक जो परमाणु का वजन सोलह ग्राम दिल है तो ओजोन का पूछा है तो ओ थ्री यानी तीन गुने सोलह तो सोलह अड़तालीस मोल हो जाएगा ग्राम प्रति मोल। निम्नलिखित तत्वों में से किसका परमाणु द्रव्यमान जो है वो सबसे कम होता है? तो परमाणु द्रव्यमान जो है ये हाइड्रोजन का सबसे कम होता है, ऑप्शन बी हो जाएगा इसका आंसर, यानी दो होता है, यानी सबसे कम यानी दो इसी का यानी हाइड्रोजन का ही परमाणु द्रव्यमान होता है। किसी तत्व में परमाणु भार डैश के कारण होता है, तो परमाणु भार जो है वो किस कारण से होता है? तो दोस्तों ये न्यूट्रॉन और प्रोटॉन के कारण जो है परमाणु भार होता है, न्यूट्रॉन और प्रोटॉन योग से परमाणु भार बनता है। नेक्स्ट है कि यदि एक तत्व के परमाणु के नाभिक में ग्यारह प्रोटॉन और बारह न्यूट्रॉन होते हैं, तत्व की द्रव्यमान संख्या कितना होगा? तो दोस्तों तत्व का द्रव्यमान संख्या पूछा है तो ये हो जाएगा यानी द्रव्यमान संख्या जो होता है वो यानी ये द्रव्यमान संख्या दोनों का यानी प्रोटॉन संख्या और न्यूट्रॉन संख्या का योग होता है, तो ग्यारह प्लस बारह तेईस हो जाएगा, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि डैश की रासायनिक विशेषताएं एक समान होती है, लेकिन निम्नलिखित में कौन सा किसी तत्व के समस्थानिक का गुण है, यानी कौन सा जो है किसी तत्व के समस्थानिक का गुण है। तो समस्थानिक होने के लिए जो है दोस्तों परमाणु क्रमांक समान होना चाहिए, तो ऑप्शन बी इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, यहाँ पे और कुछ भी होगा, यानी ऑप्शन बी में है दो तीन चार, दो तीन चार, यानी उसके परमाणु क्रमांक तो समान होना ही चाहिए, उसके साथ ही वे भिन्न भौतिक गुण प्रदर्शित करते हैं और ये समान रासायनिक गुण भी प्रदर्शित करते हैं, यानी भौतिक गुण भिन्न और रासायनिक गुण समान प्रदर्शित करते हैं, ये समस्थानिक का गुण है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि कौन सा एक आयनिक यौगिक का उदाहरण जो है या गुण नहीं है। तो आयनिक यौगिक का जो है गुण है प्रथम जो है पानी में घुलनशील और पेट्रोल में अघुलनशील होता है आयनिक यौगिक, तो ये सही है। कम गलनांक और क्वथनांक होता है, दोस्तों बी नंबर जो है गलत है। जबकि आयनिक यौगिक ठोस और मजबूत होता है, ये भी सही है। इसका उच्च गलनांक और उच्च क्वथनांक होता है, तो ये भी सही है, यानी ऑप्शन बी इसका रॉन्ग है। जबकि एक तीन और चार सही है। आयनिक यौगिक के गुण जो है वो ठोस रचना और कठोर सतह होता है, उच्च गलनांक और क्वथनांक होता है, पानी में घुलनशील और पेट्रोल में अघुलनशील होता है, जबकि मजबूत आकर्षण बल होता है। इस प्रकार निम्न गलनांक और क्वथनांक आयनिक यौगिक का गुण नहीं है।
कौन कार्बनिक यौगिक का गुण नहीं है? कौन जो है वो कार्बनिक यौगिक का जो है वो गुण नहीं है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा नहीं, इसके द्रव्यमांक और क्वथनांक जो है वो अधिकतम होता है। दोस्तों ये कार्बनिक यौगिक का गुण नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न कथन पर विचार कीजिए और कहा उपयुक्त कथन में से यौगिक के संबंध में कौन सा कथन जो है सही है, यानी उपयुक्त जो कथन दिया गया है उसमें यौगिक के बारे में कौन सा कथन सही है। प्रथम कथन है कि यौगिक बनने में ऊर्जा का परिवर्तन होता है, तो ये सही है। यौगिक के गुण अवयवी तत्वों के गुण का समान होता है, यानी तत्वों के गुण के समान होते हैं, तो ये भी सही है। यौगिक के अवयवी तत्वों को भौतिक विधि से अलग किया जा सकता है, तो ये भी सही है, यानी ऑप्शन सी इसका करेक्ट हो जाएगा। एक, दो और तीन तीनों सही है। कौन अकार्बनिक यौगिक है, यानी कौन जो है अकार्बनिक यौगिक है, तो एच टू ओ जो है ये अकार्बनिक यौगिक है। नाइट्रोजन परमाणु में उपस्थित न्यूट्रॉन की संख्या कितनी होती है? तो नाइट्रोजन परमाणु में उपस्थित जो है न्यूट्रॉन की संख्या दोस्तों सात होती है। ऑप्शन बी जो है इसका करेक्ट हो जाएगा, जो कि ग्रुप डी दो हज़ार अठारह में पूछा गया है। एक परमाणु में न्यूट्रॉन की संख्या, एक परमाणु में न्यूट्रॉन की संख्या किसके बराबर होता है? दोस्तों ये हो जाएगा यानी द्रव्यमान संख्या में से परमाणु संख्या को घटाएंगे तो न्यूट्रॉन संख्या प्राप्त होगा, तो ऑप्शन बी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि एक परमाणु की परमाणु संख्या जो है क्या होती है, जिसमें दस प्रोटॉन और ग्यारह न्यूट्रॉन होती है, और यहाँ पे परमाणु संख्या पूछा है, तो परमाणु संख्या जो है जितना प्रोटॉन संख्या होता है उतना ही परमाणु संख्या होता है, यानी परमाणु संख्या और प्रोटॉन संख्या समान होता है। तो यहाँ पे प्रोटॉन संख्या दस है तो परमाणु संख्या भी दस हो जाएगा। नेक्स्ट है कि पोटेशियम की परमाणु संख्या उन्नीस है और द्रव्यमान संख्या उनचालीस है, तो इसके परमाणु में न्यूट्रॉन की संख्या पूछा है, तो न्यूट्रॉन की संख्या दोस्तों क्या हो जाएगा? तो न्यूट्रॉन संख्या जब हम उन्नीस को उनचालीस में से घटाएंगे तो ये बीस होगा, यानी उन्नीस को उनचालीस में से घटाएंगे तो बीस इसका आंसर हो जाएगा। कार्बन सी बारह के एक मोल में कितने परमाणु होते हैं? तो एक मोल में दोस्तों हम सभी लोग जानते हैं छः पॉइंट जीरो टू टू गुने दस पावर तेईस परमाणु होते हैं, जो कि एल पी दो हज़ार अठारह का क्वेश्चन पूछा हुआ है। नेक्स्ट पॉइंट है कि किसी पदार्थ के एक मोल में उपस्थित इकाइयों की संख्या को अवोगाड्रो संख्या कहते हैं। अवोगाड्रो जो संख्या होता है इसका मान छः पॉइंट जीरो टू टू गुने दस पावर तेईस अणु प्रति परमाणु होता है। मोल किसी पदार्थ की मात्रा के मापन की एक मौलिक इकाई है। मोल जो है किसी पदार्थ की मात्रा का एक मौलिक इकाई है। जबकि नेक्स्ट है कि कार्बन बारह का एक समस्थानिक, कार्बन बारह जो है कार्बन का एक समस्थानिक है और व्यापक रूप से सभी न्यूक्लाइड्स के परमाणु नाभिक के मापन के लिए उपयोग करते हैं। कॉपर के एक अणु में कितने परमाणु होते हैं? तो कॉपर के एक अणु में दोस्तों जो है छः पॉइंट जीरो टू टू गुणे दस पावर तेईस परमाणु होते हैं। दस ग्राम कैल्शियम में कितने आ, कैल्शियम परमाणु होते हैं? तो 10 ग्राम कैल्शियम में कितने कैल्शियम जो है परमाणु होते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों यानी one point five zero five seven five गुने दस पावर तेईस कैल्शियम परमाणु होते हैं। कार्बन के परमाणु द्रव्यमान 12 है। कार्बन के 24 ग्राम में अणुओं की संख्या कितनी होगी? तो 24 ग्राम में अणुओं की जो संख्या होगी दोस्तों ये 2 हो जाएगा, यानी बारह दूना चौबीस हो जाएगा। नेक्स्ट की दो या दो से अधिक तत्वों के योग से बनता है। तो दो या दो के अधिक तत्वों के योग से दोस्तों ये यौगिक बनता है। एक ही तत्व या विभिन्न तत्वों के परमाणु मिलकर डैश बनाते हैं। दोस्तों ये अणु बनाते हैं। एक ही तत्व या विभिन्न तत्व के परमाणु मिलकर अणु बनाते हैं। नेक्स्ट की यूरिया, जिसका फॉर्मूला होता है N H two C O N H two में नाइट्रोजन का प्रतिशत कितना हो जाएगा? तो इसमें यूरिया में नाइट्रोजन का जो प्रतिशत है दोस्तों ये 48% हो जाएगा जब इसको हम लोग निकालेंगे। किसी तत्व की संयोजक शक्ति यानी क्षमता क्या कहलाती है? तो किसी तत्व की संयोजक शक्ति जो होता है दोस्तों ये क्या कहलाता है? तो ये हो जाएगा संयोजकता कहलाती है, यानी संयोजक शक्ति संयोजकता कहलाती है, जो कि एल पी दो हज़ार अठारह में पूछा गया है। यानी कि यदि किसी तत्व के परमाणु के बाहरी कक्षा में 1 से 4 तक इलेक्ट्रॉन होते हैं तो उसे संयोजकता या संयोजी इलेक्ट्रॉन के बराबर होती है। जबकि संयोजकता बराबर फॉर्मूला होता है संयोजी इलेक्ट्रॉन की संख्या, संयोजकता बराबर संयोजी इलेक्ट्रॉन की संख्या होता है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि किसी नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी तरल की समान मात्रा के लिए निम्नलिखित में से किस प्रक्रिया की गति सबसे धीमी होगी? तो सबसे किस प्रक्रिया की जो है गति सबसे धीमी होगी? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ये वाष्पीकरण की प्रक्रिया जो है सबसे धीमी होगी। पानी और अल्कोहल को किससे अलग किया जा सकता है? तो पानी और अल्कोहल को जो है ये प्रभाजी आसमान की द्वारा अलग किया जा सकता है। नेक्स्ट है कि डैश मध्यवर्ती तरल अवस्था में परागमन के बिना किसी तत्व को प्रत्यक्ष रूप से ठोस से गैस अवस्था में परिवर्तन करने का प्रक्रिया है। तो इसका आंसर हो जाएगा हो जाएगा दोस्तों ये ठोस से गैस अवस्था में परिवर्तन करने की प्रक्रिया जो है वो कौन सा है? तो ये ऊर्ध्वपातन होता है। ठोस से गैस बदलना ऊर्ध्वपातन का काम है। वायु से नमी को अवशोषित करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? वायु से नमी को अवशोषित करने की प्रक्रिया जो है ये क्या कहलाती है? तो नियार्द्रीकरण कहते हैं। अगला क्वेश्चन है कि सी ओ टू में कार्बन की प्रतिशत जो है वो कितना होता है? तो सी ओ टू में कार्बन का जो प्रतिशत है वो सत्ताईस पॉइंट तीन प्रतिशत है, यानी कार्बन का प्रतिशत जो है वो सत्ताईस पॉइंट तीन है।
नेक्स्ट है एच फोर एन ओ थ्री में नाइट्रोजन का प्रतिशत पूछा है। तो यहाँ पे दोस्तों नाइट्रोजन का जो परमाणु भार होता है चौदह होता है, हाइड्रोजन का एक होता है, लेकिन यहाँ पे चार है तो चार गुने एक हो जाएगा। फिर नाइट्रोजन का चौदह परमाणु भार होता है, ऑक्सीजन का सोलह होता है और ऑक्सीजन सोलह ऑक्सीजन का तीन है और इसका परमाणु भार सोलह होता है तो सोलह तीन अड़तालीस हो जाएगा। तो इस प्रकार हम लोग जोड़ेंगे तो अस्सी जो है परमाणु भार होगा। और यहाँ पूछा है नाइट्रोजन का परमाणु भार, तो नाइट्रोजन जो है वो सोलह चौदह और चौदह अट्ठाईस हो जाएगा। नाइट्रोजन का कुल मान जो है अट्ठाईस हो जाएगा, चौदह और चौदह अट्ठाईस हो जाएगा और टोटल जो है अस्सी है तो अट्ठाईस बटे अस्सी गुने एक सौ हो जाएगा। तो इस प्रकार यहाँ से निकलेगा पैंतीस प्रतिशत जो है, यानी पैंतीस प्रतिशत जो है नाइट्रोजन हो जाएगा। ऑप्शन ए जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। यानी परमाणु भार से हम लोग निकालते हैं। चलिए एक एच टू अणु में उपस्थित हाइड्रोजन की प्रतिशत जो है कितना हो जाएगा, तो टू और ऑक्सीजन का जो है आठ यानी सोलह होता है। तो इस प्रकार हम लोग जोड़ निकालेंगे तो इसका जो आंसर आएगा यानी ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट सी ओ टू में सी कार्बन और ओ टू द्रव्यमान द्वारा अनुपात डैश में मौजूद मौजूद है। तो इसका जो अनुपात निकलेगा दोस्तों ये तीन और आठ के अनुपात में निकलेगा, यानी कार्बन और ऑक्सीजन का अनुपात जो है तीन और आठ के अनुपात में निकलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नाइट्रोजन के परमाणु द्रव्यमान चौदह है और हाइड्रोजन का एक है, तो अमोनिया का आणविक द्रव्यमान जो है वो कितना होता है? तो अमोनिया का फॉर्मूला होता है एन एच थ्री, तो नाइट्रोजन का चौदह परमाणु द्रव्यमान हो जाएगा और हाइड्रोजन का एक होता है तो एक गुने तीन, तो टोटल जो है चौदह तीन सत्रह हो जाएगा। तो इस प्रकार जो इसका आंसर यानी बी हो जाएगा। नेक्स्ट किसी तत्व के समस्थानिक की द्रव्यमान संख्या जो है दो सौ अंठानवे है, इसके नाभिक में एक सौ नवासी न्यूट्रॉन है, तो परमाणु संख्या पूछा है, तो परमाणु संख्या जो है दोस्तों ये कितना हो जाएगा, तो दो सौ अंठानवे है, दो सौ अंठानवे में से एक सौ नवासी घटाएंगे तो इसका मान जो है एक सौ नौ हो जाएगा। तो इस प्रकार जो है ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट हो जाएगा, यानी द्रव्यमान संख्या में से न्यूट्रॉन संख्या घटाएंगे तो परमाणु संख्या प्राप्त होगा। नेक्स्ट है कि तीस ग्राम कार्बन को ऑक्सीजन की उपस्थिति में पूर्ण रूप से जलाने पर कितना ग्राम जो है सी ओ टू बनेगा, तो इसका आंसर जो हो जाएगा दोस्तों ये एक सौ दस ग्राम जो है सी ओ टू बनेगा। एक तत्व का परमाणु भार डब्लू है और परमाणु संख्या एन है, तो इस परमाणु के केंद्र में प्रोटॉन की संख्या जो है वो कितना होगा, तो परमाणु संख्या एन दिया गया है और प्रोटॉन की संख्या जो है वो पूछा है, तो परमाणु संख्या और यानी प्रोटॉन संख्या बराबर होता है, ये परमाणु संख्या और प्रोटॉन संख्या जो है ये बराबर होता है। तो इस प्रकार जो है और परमाणु संख्या एन दिया गया है तो इसका यानी प्रोटॉन का मान भी एन ही होगा, तो ऑप्शन ए जो है इसका करेक्ट हो जाएगा।
चलिए, फास्फोरस की परमाणुकता जो है वो क्या है? तो फास्फोरस का परमाणु परमाणु यानी परमाणुकता जो है ये चतुष् परमाणुकता होती है। श्वेत फास्फोरस से लाल फास्फोरस बनाने में कौन सा उत्प्रेरक का प्रयोग करते हैं? तो ये आयोडीन का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट है सल्फर की परमाणुकता क्या है? तो सल्फर का जो परमाणुकता होती है ये बहुपरमाणुक होते हैं, तो ऑप्शन बी जो है इसका करेक्ट हो जाएगा। सल्फ्यूरिक अम्ल का रासायनिक सूत्र जो है क्या होता है? तो ये H two S O four जो है सल्फ्यूरिक अम्ल का रासायनिक सूत्र होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यहाँ पे दिया गया है कि परमाणु संख्या जेड है और द्रव्यमान संख्या ए है, तो परमाणु में न्यूट्रॉन की संख्या क्या होगा? तो दोस्तों द्रव्यमान संख्या में से परमाणु संख्या घटाएंगे तो न्यूट्रॉन संख्या प्राप्त होगा। तो यहाँ पे द्रव्यमान संख्या ए है और परमाणु संख्या जेड है, तो इसको घटाएंगे तो ये न्यूट्रॉन संख्या प्राप्त होगा। तो ऑप्शन बी बी जो है करेक्ट हो जाएगा। चलिए, एक तत्व एक तत्व के नाभिक में पंद्रह प्रोटॉन है, बाईस न्यूट्रॉन है, तो इसकी द्रव्यमान संख्या पूछा है। तो इसका जो द्रव्यमान संख्या हो जाएगा दोस्तों, इसको दोनों का योग जो है वो द्रव्यमान संख्या हो जाएगा, यानी पंद्रह प्लस बाईस तो ये सैंतीस हो जाएगा। किसी तत्व के परमाणु भार की तुलना निम्नलिखित में से किस तत्व के परमाणु भार से की जाती है? यानी परमाणु भार की तुलना इस तत्व के परमाणु भार से करते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ये, यानी ये हम लोग नाइट्रोजन सॉरी ये कार्बन के भार यानी करा किसी तत्व के परमाणु भार की तुलना निम्नलिखित में से किस तत्व के परमाणु भार से करते हैं, तो कार्बन के भार से करते हैं। तो ऑप्शन इसका सी जो है ये करेक्ट हो जाएगा, यानी ये दिया गया है ऑप्शन डी में। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। दस ग्राम हाइड्रोजन को ऑक्सीजन की उपस्थिति में जलाने पर कितना ग्राम जो है एच टू ओ प्राप्त होगा? तो इसका आंसर हो जाएगा नब्बे ग्राम एच टू ओ प्राप्त होगा। नेक्स्ट कौन निम्नलिखित में से कौन सा परमाणु का भाग नहीं है, यानी कौन सा परमाणु का भाग नहीं है? तो ये हो जाएगा दोस्तों फोटोन, ऑप्शन बी हो जाएगा, जो कि परमाणु का भाग नहीं है। इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, नाभिक, न्यूट्रॉन ये सभी नाभिक में होते हैं, यानी प्रोटॉन न्यूट्रॉन नाभिक में होते हैं और इलेक्ट्रॉन जो है चक्कर लगाते हैं, जबकि फोटोन जो है ये परमाणु से संबंधित नहीं है। परमाणु त्रिज्या की अभिव्यक्ति होती है, परमाणु परमाणु त्रिज्या की अभिव्यक्ति होती है, तो ये एंगस्ट्रॉम हो जाएगा। रासायनिक यौगिक का सबसे छोटा संभावित यूनिट जो है वो अणु हो जाएगा। यानी रासायनिक रासायनिक यौगिक का सबसे छोटा संभावित यूनिट जो है ये अणु होगा, जो कि एलपी में पूछा गया है और टेक्नीशियन का क्वेश्चन है ये।
परमाणु जो है वो विद्युत विद्युता उदासीन होते हैं। अणु जो है तत्व और यौगिक का सबसे छोटा से छोटा कण है। रासायनिक रहे तो परमाणु हो जाएगा और तत्व रहे तो अणु हो जाएगा। यहाँ पे तत्व और यौगिक रहे तो अणु हो जाएगा और रासायनिक ऐसे पूछे तो परमाणु हो जाएगा। प्रोटॉन एक परमाणु के नाभिक में स्थित एक सकारात्मक रूप से आवेशित कण है। प्रोटॉन का खोज 1920 में रदरफोर्ड ने किया था। कौन? तो रदरफोर्ड ने 1920 में किया था। ऑक्सीजन के एक अणु का द्रव्यमान जो है वो कितना होता है? तो ऑक्सीजन के एक अणु का द्रव्यमान दोस्तों ये 5.3 गुने दस पावर माइनस तेईस ग्राम होता है। तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे जो है इसका सोल्यूशन डिप्ले में दिया गया है। शब्द परमाणु का खोज किसने किया है? तो परमाणु जो शब्द है इसका खोज डेमोक्रिटस ने डेमोक्रिटस ने खोज किया है। ऑप्शन डी इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तीसरे सेल में इलेक्ट्रॉन की अधिकतम संख्या जो है वो कितना होता है? तो तीसरे सेल में इलेक्ट्रॉन की अधिकतम संख्या पूछा है। तो दोस्तों इसमें हो जाएगा यानी दो, आठ, अठारह, फिर अठारह, इसके बाद बत्तीस होता है। तो तीसरे सेल में जो है यानी ऑप्शन जो है अठारह हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। तीसरे सेल में इलेक्ट्रॉन की संख्या अधिकतम जो है वो अठारह होता है। सॉरी, यहाँ पे तीसरे सेल पूछा है यानी दो, आठ, अठारह और बत्तीस। तो यहाँ पे तीसरा सेल पूछा है तो ये अठारह हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है कि एम सेल में समाहित किए जा सकने वाले वाले अधिकतम इलेक्ट्रॉन की संख्या कितना होता है? तो के एल एम एन होता है, जैसे के एल एम और एन। तो इस के का दो, एल का आठ, एम का अठारह और एन का बत्तीस। तो यहाँ पे एम सेल पूछ रहा है, तो एम सेल में जो है इलेक्ट्रॉन की अधिकतम संख्या अठारह है, तो इसका आंसर यानी अठारह हो जाएगा। ऑप्शन बी इसका करेक्ट हो जाएगा, नहीं अठारह। देखिए यहाँ पे दिया गया है के में दो, एल में अठा आठ, एम में अठारह और एन में बत्तीस, यानी के एल एम एन दो आठ अठारह बत्तीस। जबकि उपकोष जो है, उपकोष की संख्या यानी एस पी डी एफ होता है, तो दो छः दस चौदह, ये उपकोषों में उपकोषों में अधिकतम इलेक्ट्रॉन की संख्या दिया गया है यानी दो छः दस चौदह, दो छः दस चौदह यानी चार चार का अंतर दिया गया है, दो छः चार छः फिर छः चार दस, दस चार चौदह। ये उपकोषों में यानी उपकोष दिया गया है और यहाँ पे कोष दिया गया है। कोषों में पूछे तो के एल एम एन हो जाएगा और उपकोष पूछे तो एस पी डी एफ हो जाएगा। चलिए पानी के एक मोल में कितने अणु मौजूद रहते हैं? तो एक मोल में जो है पानी के छः पॉइंट जीरो टू गुनी दस पावर तेईस अणु मौजूद रहते हैं। किसी परमाणु के, के कोष में समायोजित की जा सकने वाले अधिकतम इलेक्ट्रॉन संख्या जो है वो कितना होता है? तो के कोष पूछा है, तो के कोष में भी बताए थे आपको। तो ये यानी शुरू केस चालू होता है तो के में यानी शुरू केस चालू होता है तो के में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो इसका आंसर यानी ऑप्शन सी हो जाएगा। हीलियम के बावन ग्राम में डैश अणु मौजूद रहते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ये तेरह ग्राम तेरह अणु, हीलियम के बावन ग्राम में तेरह अणु जो है उपस्थित रहते हैं। एक ग्राम हाइड्रोजन में कितने अणु होते हैं? तो एक ग्राम हाइड्रोजन में दोस्तों यानी थ्री पॉइंट जीरो वन गुणे दस पावर तेईस अणु मौजूद रहते हैं। सल्फर का परमाणु द्रव्यमान जो है बत्तीस यू है और सल्फर का सल्फर की सोलह ग्राम मात्रा में मोल की संख्या कितना हो जाएगा? तो दोस्तों ये हो जाएगा यानी सल्फर का जीरो पॉइंट फाइव मोल, यानी सल्फर का जीरो पॉइंट फाइव जो है मोल संख्या हो जाएगा। यहाँ पे डिप्ले में दिया गया है कि सल्फर का परमाणु द्रव्यमान बत्तीस होता है यानी बत्तीस ग्राम, जबकि बत्तीस ग्राम सल्फर बराबर एक मोल होता है, इसलिए सोलह ग्राम सल्फर बराबर यानी सोलह ग्राम दिया हुआ है तो सोलह बटा बत्तीस यानी जीरो पॉइंट फाइव मोल हो जाएगा इसका आंसर। सल्फर का प्रतीक कैपिटल एस होता है, जबकि परमाणु संख्या यानी सल्फर का परमाणु संख्या सोलह होता है। सल्फर परमाणु का रासायनिक सूत्र एस एट होता है, एस एट होता है। और इसके साथ इसका जो चक्रीय अष्टकोणीय अणु बनाते हैं, यानी चक्रीय अष्टकोणीय अणु बनाते हैं। पच्चीस ग्राम मीटर सल्फ्यूरिक अम्ल के कितने मोल होते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ये जीरो पॉइंट टू फाइव फाइव जो है मोल होते हैं। जब लेड नाइट्रेट का एक अणु गर्म किया जाता है तब लेड नाइट्रेट के एक अणु को गर्म करते हैं तो एन ओ टू गैस के दो मोल उत्पन्न होते हैं, एन ओ टू गैस के दो मोल उत्पन्न होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अमोनिया गैस के बारह पॉइंट जीरो फोर फोर गुणे दस पावर तेईस अणुओं में मोल की संख्या कितना होगा? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ये दो मोल हो जाएगा, ऑप्शन नंबर यानी टू, ऑप्शन नंबर सी यानी zero point six two two को जब हम लोग दो से गुना करेंगे, दो से गुना करेंगे तो ये बारह पॉइंट जीरो फोर फोर हो जाएगा, तो दो मोल हो जाएगा। परमाणु की त्रिज्या का प्रयोग किसे मापने के लिए करते हैं? परमाणु की त्रिज्या को मापने के लिए हम लोग परमाणु यानी परमाणविक आकार का प्रयोग करते हैं। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि जिन उप परमाणु कणों में समान उप परमाणु कण से विपरीत गुण होते हैं उन्हें किस नाम से जाना जाता है? तो उसे प्रतिकण के नाम से जाना जाएगा। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जब आप एक परमाणु के न्यूट्रॉन की संख्या को बदल देते हैं तो इसका डैश बदल जाता है। तो दोस्तों इसका समस्थानिक बदल जाता है, यानी न्यूट्रॉन की संख्या को बदलते हैं तो समस्थानिक बदल जाता है।
नेक्स्ट पॉइंट है कि जब परमाणु क्रमांक समान परमाणु क्रमांक परंतु भिन्न परमाणु द्रव्यमान को समस्थानिक कहते हैं। समस्थानिक में प्रोटॉन की संख्या समान होती है किंतु न्यूट्रॉन की संख्या भिन्न होती है। विद्युत आवेश से युक्त परमाणु या परमाणुओं के समूह को आयन कहते हैं। यानी विद्युत आवेश से युक्त परमाणु को या परमाणु के समूह को आयन कहते हैं। आयन दो प्रकार के होते हैं, धनायन और ऋणायन। धनायन और ऋणायन होते हैं। जिस आयन पर धन आवेश होता है उसे धनायन कहते हैं और जिस आवेश पर ऋण आवेश यानी जिस पर ऋण आवेश होता है उसे ऋणायन कहते हैं। अगला क्वेश्चन है कि एक तत्व की समस्थानिक यानी आइसोटोप की द्रव्यमान संख्या दो सौ अंठानवे है, नाभिक में एक सौ अट्ठासी न्यूट्रॉन है, तो इसका परमाणु संख्या पूछा है तो दो सौ अंठानवे में से दो सौ अंठानवे में से एक सौ अट्ठासी घटाएंगे दोस्तों ये एक सौ दस इसका आंसर आएगा। तो इस प्रकार जो है इसका आंसर डी हो जाएगा, यानी परमाणु संख्या बराबर द्रव्यमान संख्या माइनस न्यूट्रॉन संख्या हो जाएगा। समान परमाणु क्रमांक परंतु भिन्न द्रव्यमान हो तो उसे समस्थानिक कहते हैं। समस्थानिक समस्थानिक में प्रोटॉन की संख्या समान होती है किंतु न्यूट्रॉन की संख्या भिन्न होती है। जबकि समभारिक में समान परमाणु द्रव्यमान परंतु भिन्न परमाणु क्रमांक के परमाणुओं को समभारिक कहते हैं। यानी समभारिक में समान द्रव्यमान होता है और भिन्न परमाणु क्रमांक होता है। किसी परमाणु के नाभिक में प्रोटॉन की संख्या उस तत्व की परमाणु संख्या होती है। परमाणु संख्या संख्या को कैपिटल जेड के द्वारा जो है वो दर्शाया जाता है या सूचित किया जाता है। एक परमाणु में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की कुल संख्या उस तत्व की परमाणु द्रव्यमान संख्या होती है। अगला क्वेश्चन है कि एक आइसोटोप की द्रव्यमान संख्या दो सौ अंठानवे है, इसके नाभिक में जो है एक सौ छियानवे न्यूट्रॉन है, तो परमाणु संख्या पूछा है, तो परमाणु जो संख्या हो जाएगा दोस्तों ये कितना हो जाएगा, तो दो सौ अंठानवे में से एक सौ छियानवे घटाएंगे तो एक सौ दो इसका आंसर आएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है कि एक तत्व की समस्थानिक का परमाणु द्रव्यमान जो है वो दो सौ अंठानवे है, जबकि न्यूट्रॉन भी इसका दिया गया है और परमाणु संख्या पूछा है, तो इसको घटाएंगे दो सौ अंठानवे में से एक सौ नवासी, दो सौ अंठानवे में से एक सौ नवासी घटाएंगे नौ जीरो और एक, यानी एक सौ नौ इसका आंसर आएगा, ऑप्शन नंबर ए। चलिए अगला क्वेश्चन है कि आइसोटोप या समस्थानिक क्या है। आइसोटोप या समस्थानिक जो है वो क्या है, तो एक तत्व के परमाणु जिसमें एक ही परमाणु क्रमांक है लेकिन द्रव्यमान संख्या भिन्न है, तो इसका आंसर डी हो जाएगा। नेक्स्ट है कि धोवन सोडा में क्रिस्टलीकरण का पानी की प्रतिशत जो है वो मात्रा कितना प्रतिशत होता है, तो धोवन सोडा में जो है पानी की प्रतिशत जो है वो बासठ पॉइंट नाइन प्रतिशत होता है। धोवन सोडा का जो सूत्र होता है N A two C O three ten H two O, N A two C O three ten H two होता है। इसका द्रव्यमान संख्या सबको यहाँ लिखेंगे तो ये दो सौ छियासी आएगा, जबकि धोन धोवन सोडा में पानी का द्रव्यमान पूछा है तो दस एच टू ओ है, यानी दस पानी है, तो पानी का परमाणु संख्या अठारह होता है और दस पानी है तो दस गुने अठारह तो पानी जो हो जाएगा एक सौ अस्सी, यानी एक सौ अस्सी बट्टे टोटल जो मान है दो सौ छियासी गुने एक सौ, तो इस प्रकार जो है इसका आंसर बासठ पॉइंट नाइन थ्री आएगा। क्लोरीन गैस का उपयोग प्रयोग जो है किसके निर्माण के लिए करते हैं? तो क्लोरीन गैस का प्रयोग हम लोग ब्लीचिंग पाउडर के निर्माण के लिए करते हैं, जबकि कैल्शियम हाइपोक्लोराइड को ब्लीचिंग पाउडर भी कहा जाता है, यानी C O C S U L two को कैल्शियम हाइपोक्लोराइड कहते हैं। इसे कास्टिक चूने पर क्लोरीन गैस डालकर तैयार किया जाता है। चलिए अगला जो क्वेश्चन है कि सोडा एसिड अग्निशामक यंत्रों में उपयोग किया जाने वाला लवण है, तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ये कौन सा लवण है? तो ये सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है कि एक्स धातु भाप को अपघटित करके एच टू देती है, वायु धातु कास्टिक सोडा विलयन से क्रिया करती है, तो ये धातु होगा दोस्तों ये हो जाएगा यानी लोहा और जिंक, लोहा और जिंक हो जाएगा, यानी अम्ल प्लस धातु मिलकर लवण और हाइड्रो हाइड्रोजन गैस बनेगा। चलिए अम्ल के साथ धातु की अभिक्रिया इस प्रकार व्यक्त की जाती है। नेक्स्ट कि किस वैज्ञानिक ने स्थिर अनुपात का नियम दिया था? तो हम सभी लोग जानते हैं स्थिर अनुपात का नियम जोसेफ यानी प्राउस्ट ने दिया था, जोसेफ प्राउस्ट ने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डाल्टन की पद्धति के अनुसार इनमें से कौन सा कथन जो है वो सही है? यानी डाल्टन के परमाणु के अनुसार कौन सा कथन सही है? तो इसका आंसर हो जाएगा यानी परमाणु परमाणु पदार्थ के अविभाज्य कण, परमाणु परमाणु पदार्थ के अविभाज्य कण है, ये डाल्टन के कथन के अनुसार सही है। डाल्टन जो है, जॉन डाल्टन ने अठारह सौ तीन में परमाणु सिद्धांत का प्रतिपादन किया, जिसके अनुसार परमाणु अविभाज्य होता है। लगभग पूरी उन्नीसवीं शताब्दी तक यह माना जाता है कि परमाणु अविभाज्य है। उन्नीसवीं शताब्दी के आखिरी दशक में वैज्ञानिक ने प्रमाणित कर दिया कि परमाणु विभाज्य है और परमाणु की एक निश्चित आंतरिक संरचना होती है। यानी उन्नीसवीं शताब्दी सदी से पहले परमाणु अविभाज्य जो है वो घोषित था, यानी खोज हुआ था, और उन्नीसवीं शताब्दी शताब्दी के अंत तक जो है परमाणु जो है विभाज्य के रूप में इसे प्रमाणित प्रमाणित जो है वो किया गया था। इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन परमाणु के मौलिक कण है। रदरफोर्ड ने नाभिकीय सिद्धांत दिया था, नाभिकीय सिद्धांत रदरफोर्ड ने दिया था, जबकि क्वांटम सिद्धांत जो है मैक्स प्लांक ने दिया था, मैक्स प्लांक ने। चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। तापमान और दबाव की दाब की समान स्थितियों के अंतर्गत सभी गैस के समान आयतन में अणुओं की संख्या समान रहती है, इसे क्या कहते हैं? तो ये एवोगाड्रो संख्या कहते हैं, यानी एवोगाड्रो का नियम कहते हैं।
चलिए, जबकि बॉयल का नियम जो होता है स्थिर ताप पर गैस की नियत मात्रा का आयतन उसके दाब के व्यतिकरण अनुपात होता है। चार्ल्स का नियम जो है स्थिर दाब पर किसी गैस के नियत मात्रा का आयतन उसके परम ताप का सीधा अनुपात होता है। जबकि परम शून्य ताप जो होता है वो न्यूनतम संभव तापमान यानी माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस को परम शून्य तापमान कहते हैं। इस तापमान पर सभी गैस जो है आयतन शून्य होता है। आदर्श गैस की ऊर्जा मोल की संख्या पर निर्भर करती है, यानी आदर्श गैस की ऊर्जा मोल की संख्या पर निर्भर करती है। कौन सा नियम गैस से संबंधित नहीं है, यानी कौन सा नियम जो है वो गैस से संबंधित नहीं है, तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ये यानी फैराडे का नियम जो है गैस से संबंधित नहीं है। कैल्शियम फॉस्फेट का आणविक सूत्र जो है क्या हो जाएगा, तो C A three P O four का होल ट्वाइस, तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, यानी कैल्शियम फॉस्फेट का सूत्र है। नेक्स्ट है यहाँ पे दिया गया है कैल्शियम जो है फॉस्फेट, फास्फोरिक एसिड का कैल्शियम नाम है। कैल्शियम फॉस्फेट की खोज पहली बार सत्रह सौ उनहत्तर तथा अठारह सौ के दशक में हुआ था। कैल्शियम फॉस्फेट एक रंगहीन और गंधहीन सफ़ेद क्रिस्टलीय ठोस है। चलिए अगला पॉइंट देख लेते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन जो है उतना अच्छे से नहीं दिया गया है। नीला थोथा का सूत्र जो है वो क्या होता है, तो नीला थोथा का जो सूत्र होता है C U S O four five H two O, यानी C U S O four five H two O हो जाएगा। इनमें सबसे यानी सबसे बड़े आकार का परमाणु कौन सा है, तो सबसे बड़े आकार का परमाणु दोस्तों ये पी हो जाएगा, फास्फोरस। नेक्स्ट है कि किसी परमाणु परमाणु नाभिक का आइसोटोप वह नाभिक है जिसमें किसी परमाणु नाभिक का आइसोटोप वह नाभिक है जिसमें तो इसमें प्रोटॉन की संख्या वही होता है पर, परंतु न्यूट्रॉन की संख्या भिन्न हो, यानी प्रोटॉन की संख्या समान हो उसे आइसोटोप कहते हैं। नेक्स्ट है कि ऐसे ही तत्व के परमाणु दूसरे सभी तत्व के परमाणु से निम्नलिखित में भिन्न होते हैं। एक ही तत्व के परमाणु दूसरे सभी तत्व के परमाणु से निम्नलिखित में भिन्न होती है, तो इसका आंसर हो जाएगा हो जाएगा यानी परमाणु संख्या तथा इलेक्ट्रॉन विन्यास में भिन्न होता है। ऑप्शन ए इसका करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट पॉइंट है कि किसी तत्व के परमाणु नाभिक में उपस्थित प्रोटॉन की संख्या को उस तत्व का परमाणु क्रमांक कहते हैं। परमाणु क्रमांक को जेड से प्रदर्शित करते हैं। परमाणु क्रमांक की कक्षाओं में इलेक्ट्रॉन के वितरण को परमाणु का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कहते हैं। जबकि परमाणु की कक्षा में इलेक्ट्रॉन के इस वितरण को ज्ञात करने के लिए उन्नीस सौ इक्कीस में वैज्ञानिक बोर और बरी ने एक योजना प्रस्तुत की थी, जिसे बोर या बरी योजना कहते हैं। किसी तत्व का परमाणु क्रमांक होता है, यानी किसी तत्व का परमाणु क्रमांक होता है तो उस तत्व के किसी परमाणु में प्रोटॉन की संख्या होता है। नेक्स्ट है कि कौन सा कथन जो है वो सही है। चलिए इसमें हो जाएगा प्रथम कथन है कि किसी नाभिक में प्रोटॉन की संख्या को इसका परमाणु क्रमांक कहते हैं। प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की कुल संख्या इसके द्रव्यमान संख्या का निर्माण करती है, तो ए और बी दोनों कथन सही है।
नेक्स्ट है कि किसी तत्व की द्रव्यमान संख्या अस्सी है और बीस इलेक्ट्रॉन है तो उस तत्व में प्रोटॉन की संख्या कितना होता है? तो उस तत्व में जो है आप प्रोटॉन की संख्या हो जाएगा दोस्तों ये, यानी प्रोटॉन की संख्या जो है ये बीस हो जाएगा। द्रव्यमान संख्या में प्रोटॉन संख्या और परमाणु संख्या समान होता है, लेकिन यहाँ पे प्रोटॉन संख्या पूछा है तो ये बीस हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है कि प्रोपेनोन में डैश कार्बन और डैश क्रियात्मक समूह होता है। तो प्रोपेन में दोस्तों ये तीन कार्बन होते हैं, यानी तीन कार्बन और कीटोन क्रियात्मक समूह होता है, कीटोन क्रियात्मक समूह होता है प्रोपेनोन में, तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। देखिए यहाँ पे फॉर्मूला दिया गया है, प्रोपेन का सूत्र दिया गया है, कीटोन का क्रियात्मक समूह दिया गया है और एल्डिहाइड का क्रियात्मक समूह सी एच ओ होता है, एल्कोहल का क्रियात्मक समूह ओ एच होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इसमें न्यूट्रॉन की संख्या पूछा है, तो न्यूट्रॉन की जो संख्या हो जाएगा दोस्तों ये दो सौ अड़तीस, यानी परमाणु द्रव्यमान में से परमाणु संख्या घटाएंगे तो न्यूट्रॉन की संख्या प्राप्त होगा, तो इसका आंसर एक सौ छियालीस हो जाएगा। नेक्स्ट है कि नीचे दिए दो कॉलम दिया गया है और कह रहा है कि कौन सा कॉलम जो है और मिलान करने के लिए कह रहा है। चलिए इसको हम लोग मिलान करते हैं। कह रहा है कि तत्व जो निश्चित अनुपात में मिश्रित होते हैं उसे जो है स्थिर अनुपात का नियम कहते हैं। परमाणु विखंडित नहीं हो सकता है उसे जो है दोस्तों डाल्टन का सिद्धांत कहते हैं। डाल्टन का परमाणु सिद्धांत में जो है परमाणु विखंडन नहीं होता है। सल्फेट और ऑक्सलेट आयन ऋणात्मक होता है, तो दोस्तों ये हो जाएगा यानी अमोनिया आयन धनात्मक होते हैं। किसी तत्व के ग्राम यानी किसी तत्व के ग्राम परमाणु द्रव्यमान और किसी तत्व के ग्राम अणु द्रव्यमान में, तो इसका आंसर यानी बी हो जाएगा, परमाणु अणुओं की संख्या समान होती है, तो इस प्रकार ऑप्शन इसका एक करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है कि परमाणुओं से यानी परमाणु से उपकक्षों को भरने का क्रम नियंत्रित होता है, तो उपकक्ष जो भरने का नियंत्रित क्रम है ये अपबाहु सिद्धांत के द्वारा भरते हैं। बोर सिद्धांत बताता है कि बोर सिद्धांत बताता है कि ये एक इलेक्ट्रॉन प्रणाली का स्पेक्ट्रम है। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डाल्टन का आंशिक दाब का नियम निम्नलिखित में से किस समीकरण पर लागू होता है? तो डाल्टन का जो आंशिक दाब का नियम है दोस्तों ये C O plus S two पर लागू होता है, तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि परमाणुक संख्या सत्रह और द्रव्यमान संख्या पैंतीस के एक क्लोरीन के परमाणु के नाभिक में होते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ये अट्ठारह न्यूट्रॉन होते हैं। किसी तत्व के परमाणु में दस इलेक्ट्रॉन है, दस प्रोटॉन है और बारह न्यूट्रॉन है, तो उस तत्व का परमाणु भार कितना होगा? तो उस तत्व का जो परमाणु भार हो जाएगा वो दोस्तों ये बाईस हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी बाईस हो जाएगा, यानी बारह दस बाईस हो जाएगा।
नेक्स्ट है कि एक परमाणु में उन्नीस प्रोटॉन है और बीस न्यूट्रॉन है, तो द्रव्यमान संख्या पूछा है, तो द्रव्यमान संख्या दोस्तों इसका हो जाएगा बीस प्लस उन्नीस यानी उनचालीस हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सोडियम के उनहत्तर ग्राम में सोडियम के तीन मोल होते हैं, तो सोडियम का परमाणु द्रव्यमान क्या हो जाएगा? तो सोडियम का जो परमाणु द्रव्यमान निकालेंगे दोस्तों, इसमें टोटल जो है उनहत्तर दिया गया है। परमाणु द्रव्यमान बराबर फॉर्मूला होता है तत्व के तत्व का कुल द्रव्यमान बटे मोल संख्या। कुल द्रव्यमान उनहत्तर दिया गया है और मोल की संख्या जो है तीन है, तो उनहत्तर बटे तीन जो है तेईस हो जाएगा, यानी सोडियम का द्रव्यमान संख्या तेईस हो जाएगा, ऑप्शन सी। और इस वीडियो का जो है आ, लास्ट क्वेश्चन दो है, एक परमाणु के न्यूक्लियस में होता है, तो परमाणु के न्यूक्लियस में जो है दोस्तों हम जानते हैं प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होता है और इलेक्ट्रॉन जो है चारों ओर चक्कर लगाता है। नाभिक में पूछे, न्यूक्लियस में पूछे तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन हो जाएगा। परमाणु में प्रोटॉन रहते हैं, तो प्रोटॉन कहाँ रहते हैं? तो नाभिक के भीतर रहते हैं, नाभिक के भीतर रहते हैं, तो इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। दोस्तों ये सेकेंड चैप्टर का ये सभी क्वेश्चन था। अब हम लोग थर्ड नंबर चैप्टर को सोल्यूशन करेंगे। ये चैप्टर आपको कैसा लगा, आप लोग को इस वीडियो को को जो है अधिक से अधिक शेयर करना है, और जितने भी साथी इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, इस चैनल पर आए हैं, वो सभी लोग प्लीज़ आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जो है जरूर कर जरूर कर लीजिएगा। चलिए चैप्टर नंबर थर्ड को हम लोग सोल्यूशन करते हैं। चलिए अगला चैप्टर का नाम है मोल कंसेप्ट और चैप्टर नंबर थ्री है। इसका प्रथम क्वेश्चन है कि किसी कार्बन का परमाणु द्रव्यमान बारह है और हीलियम का हीलियम का चार है, तो प्रत्येक तत्व के एक मोल के लिए निम्न से कौन सा कथन जो है वो सही है? यानी कार्बन का परमाणु द्रव्यमान जो है बारह होता है, हीलियम का चार होता है, तो प्रत्येक तत्व के एक मोल में कौन सा कथन जो है वो सही है? चलिए इसमें से कथन जो है सी जो है सही है कि कार्बन के एक मोल में हीलियम के एक मोल में मौजूद परमाणु संख्या समान होती है, यानी कार्बन के एक मोल और हीलियम के एक मोल में मौजूद परमाणु की संख्या जो है वो समान होती है, तो ऑप्शन सी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट है कि पृथ्वी पर पाए जाने वाले तत्वों में कार्बन का यानी कार्बन एक प्रमुख एवं महत्वपूर्ण तत्व है। इसका जो संकेत होता है कैपिटल सी होता है। कार्बन की जो परमाणु संख्या होता है छः होता है, द्रव्यमान संख्या बारह होता है और गलनांक जो है पैंतीस सौ पचास डिग्री सेल्सियस होता है। यानी कार्बन का द्रव्यमान यानी गलनांक संख्या जो है वो पैंतीस सौ पचास डिग्री होता है। कार्बन जो है वो भूपट्टी पर जीरो पॉइंट टू प्रतिशत है तथा वायुमंडल में जीरो पॉइंट थ्री प्रतिशत है। यानी भूपट्टी पूछे तो जीरो पॉइंट टू और, और वायुमंडल पूछे तो जीरो पॉइंट थ्री प्रतिशत यानी टू और थ्री प्रतिशत है जीरो पॉइंट में। कार्बन एक ऐसा तत्व है जो सभी जीवों में पाया जाता है, यानी सभी जीवों में पूछे कौन सा तत्व पाया जाता है तो कार्बन हो जाएगा।
नेक्स्ट है कि कोयला, पेट्रोल और पेट्रोलियम उत्पाद कार्बन से ही बने होते हैं। नेक्स्ट है कि एक मोल यानी जीरो पॉइंट छः पॉइंट जीरो टू थ्री गुणे दस पावर तेईस अणु परमाणु या आयन के समूह को क्या कहते हैं? तो दोस्तों इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा इसे एक मोल कहते हैं। ये जो मान दिया गया है एक मोल का मान दिया गया है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानक ताप और दाब पर यानी एस टी पी पर चौवालीस पॉइंट एट लीटर सी ओ टू में मोल की संख्या कितनी होगी? तो दोस्तों एक एस टी पी का मान होता है बाईस पॉइंट चार लीटर, एक एस टी पी का मान होता है बाईस पॉइंट चार लीटर। तो इसको हम लोग दो से गुना करेंगे तो ये चौवालीस पॉइंट एट हो जाएगा। तो इसका आंसर जो है ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा करेक्ट। यानी यहाँ पे हो जाएगा एक एस टी पी का मान बाईस पॉइंट चार है तो चौवालीस पॉइंट एट लाने के लिए इसमें दो से गुना करेंगे तो ये अड़तालीस पॉइंट एट आ जाएगा। तो इस प्रकार जो है इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक मोल कार्बन में कार्बन के परमाणु होते हैं, तो एक मोल कार्बन में कार्बन का जो परमाणु मान होता है वो जीरो पॉइंट छः टू टू गुणे दस पावर तेईस होता है, ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन जो दिया गया है कि देखिए B S C L two के टू पॉइंट जीरो एट ग्राम और अतिरिक्त अणु एच टू एस फोर के जलीय विलयन के मिश्रित करने पर निर्मित होने वाले बी एस ओ फोर की मात्रा कितनी होगी? तो इसका आंसर दोस्तों हो जाएगा यानी two point three three gram, option number C. Next question है कि नब्बे किग्रा पानी से प्राप्त किया जा सकने वाली सकने वाली ऑक्सीजन की संख्या कितनी होगा? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ये अस्सी किग्रा होगा, यानी option number D. Next numerical का ही है और इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी यानी दो सौ छियासी you. Next भी न्यूमेरिकल का ही है। नेक्स्ट है कि 540 ग्राम ग्लूकोज में उपस्थित मोलों की संख्या कितनी होगी? तो 540 ग्राम ग्लूकोज में जो मोल का मान होगा वो आंसर इसका यानी थ्री हो जाएगा। जबकि ग्लूकोज का फॉर्मूला होता है C six H twelve O six और ग्लूकोज में जो है इस सब का परमाणु द्रव्यमान अगर निकालते हैं तो 180 आता है, 180। जब हम लोग 180 से इसमें भाग देंगे 540 में, 180 से 540 में भाग देंगे तो तीन बार में कटेगा। तो इस प्रकार जो है इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट जो है नब्बे ग्राम पानी में मौजूद मोलों की संख्या कितना होगा? तो नब्बे ग्राम पानी में जो है मोलों की संख्या जो है दोस्तों ये पाँच ग्राम हो जाएगा, यानी पानी एच टू ओ इसका जो परमाणु द्रव्यमान निकालेंगे दो सौ अठारह आएगा, यानी अठारह होगा और अठारह से नब्बे में भाग देंगे तो पाँच आएगा। तो इसका आंसर यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट कि सी ओ टू में अट्ठासी ग्राम में मौजूद अणु की संख्या कितना होगा? तो इसका भी यानी दो हो जाएगा, यानी सी ओ टू को जब हम लोग निकालेंगे तो ये चौवालीस आएगा और इस चौवालीस को हम लोग जब अट्ठासी में भाग देंगे तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, यानी दो हो जाएगा।
धोवन सोडा के एक अणु में पानी के कितने अणु मौजूद रहता है? तो धोवन सोडा में दस अणु जो है पानी मौजूद रहता है। तो इसका आंसर यानी धोवन सोडा में दस जो है पानी मौजूद रहता है, दस अणु पानी मौजूद रहता है। यानी N A two N A two C O three ten H two O होता है, तो टेन जो है पानी है। नेक्स्ट है कि साठ ग्राम हीलियम में मोल की संख्या कितनी होती है? तो साठ ग्राम हीलियम में जो है मोल की संख्या पंद्रह मोल होता है। ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा, यानी हीलियम का परमाणु जो द्रव्यमान हो जाएगा वो फोर हो जाएगा और यहाँ पे साठ है तो चार से साठ हम भाग देंगे तो ये इसका आंसर यानी पंद्रह हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट हो जाएगा। एक मोल अणु कुल द्रव्यमान संख्या के बराबर होता है। एक मोल हीलियम अणु के चार ग्राम के बराबर होता है। हीलियम का रासायनिक तत्व, हीलियम एक रासायनिक तत्व है और इसका संकेत ऐसे ही होता है। हीलियम का परमाणु संख्या दो होता है। हीलियम जो है ये रंगहीन, गंधहीन, स्वादहीन और गैर विषैली गैस होती है। हीलियम के अणु में हीलियम का एक परमाणु होता है, इसलिए इसे एक परमाणु के रूप में भी जाना जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन के अठारह एक सौ अस्सी ग्राम धोवन सोडा के एक अणु में पानी के कितने अणु मौजूद रहता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसमें धोवन सोडा में दस जो है अणु पानी मौजूद रहता है। हीलियम के चौवन ग्राम में कितने मोल होते हैं? तो अभी आपको बताए थे हीलियम का द्रव्यमान संख्या चार होता है और यहाँ पे चौवन दिया गया है। तो जब इसको हम लोग भाग देंगे तो इसका जो आंसर आएगा दोस्तों यानी दो और दो से काटेंगे दो और सात, सत्ताईस को दो से काटेंगे तो ये तेरह पॉइंट फाइव इसका आंसर आएगा। आठ ग्राम ऑक्सीजन में कार्बन और डाइऑक्साइड की अणुओं की संख्या कितना होगा? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ये जीरो पॉइंट पचास अणु। नीचे दो जो है कॉलम दिया गया है और करा है कि मिलान करने के लिए। चलिए यहाँ पे मिलान करते हैं। कैल्शियम ऑक्सीजन जो है यानी कैल्शियम ऑक्सीजन जो है ये अनबुझे यानी कैल्शियम ऑक्सीजन जो है ये सॉरी ये अनबुझे चूने में उपस्थित होते हैं। कैल्शियम ऑक्सीजन अनबुझे चूने में उपस्थित होते हैं। जबकि दोस्तों ये C A two P two जो है ये यानी C A two P two जो है कैल्शियम फास्फाइड में जो है यानी कैल्शियम फास्फाइड का सूत्र है। एक मोल में जो है दोस्तों यानी एक मोल में तेईस ग्राम जो है सोडियम मौजूद रहता है। एक मोल में तेईस ग्राम सोडियम मौजूद रहता है। और ये जो मान दिया गया है एक एवोगाड्रो नियतांक होता है। एक एवोगाड्रो का मान छः पॉइंट जीरो टू टू गुणे दस पावर तेईस होता है एक एवोगाड्रो नियतांक का मान। तो इस प्रकार जो है इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। रसायन शास्त्र में कण यानी मोल शब्द का परिचय किसने दिया? तो मोल शब्द का परिचय जो है दोस्तों ये विलियम ओस्टवाल्ड ने दिया था, विलियम ओस्टवाल्ड।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मोल की सही परिभाषा निम्न से जो है वो कौन सा है? तो मोल का सही परिभाषा जो है दोस्तों ये यानी मोल का परिभाषा है कि यह पदार्थ के ग्राम एक या पदार्थ के ग्राम परमाणु द्रव्यमान के भार के बराबर होता है, तो ये सही है। नेक्स्ट है कि यह पदार्थ के ग्राम आणविक भार के बराबर होता है, तो ये भी सही है। इसमें दिए हुए पदार्थ के जीरो पॉइंट टू टू गुणे दस पावर तेईस अणु होते हैं, तो ये भी सही है, यानी ए सी और डी जो है वो सही कथन है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि एवोगाड्रो संख्या यानी एन ए का अर्थ क्या होता है? तो इसका अर्थ होता है कि किसी तत्व के किसी तत्व के एक ग्राम परमाणु में परमाणु एक ग्राम परमाणु में परमाणुओं की संख्या, ये एवोगाड्रो का अर्थ होता है कि एक ग्राम परमाणु में परमाणुओं की संख्या। चलिए अब हम लोग चैप्टर नंबर जो है फोर को सोल्यूशन करेंगे। चलिए चैप्टर नंबर फोर का हम लोग सोल्यूशन करेंगे और प्रथम क्वेश्चन जो है कि पानी को ब्लीचिंग पाउडर में मिलाने पर कौन सी गैस निकलती है? तो ब्लीचिंग पाउडर में पानी को जब हम मिलाते हैं तो इससे क्लोरीन गैस निकलती है, तो ऑप्शन इसका डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट है कि कीटाणु शोधन की प्रक्रिया में ब्लीचिंग पाउडर का उपयोग किया जाता है। वनस्पति तेल से वनस्पति घी बनाने में प्रयुक्त होने वाला गैस जो है वो हाइड्रोजन है, यानी वनस्पति तेल से वनस्पति घी बनाने में प्रयुक्त होने वाली गैस हाइड्रोजन है। अशुद्ध गैस में अमोनिया और क्लोरीन गैस होती है। कार्बन सर्वाधिक यौगिक का निर्माण करती है, यानी सर्वाधिक यौगिक का निर्माण जो है वो कार्बन करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कार की बैटरी में प्रयुक्त अपघट्य कौन है? तो प्रयुक्त जो अपघट्य है यानी अपघट्य होता है वो कार की बैटरी में वो सल्फ्यूरिक अम्ल होता है। गोताखोरों की सांस लेने संबंधित क्रिया में उपयोग की जाने वाली गैस कौन सा होता है? तो गोताखोरों में जो है ऑक्सीजन जो होता है वो ऑक्सीजन और हीलियम का प्रयोग करते हैं। सांस लेने के लिए ऑक्सीजन और हीलियम का प्रयोग करते हैं। किसके द्वारा अवशिष्ट क्लोरीन का पता लगाया जा सकता है? तो इसका आंसर हो जाएगा यानी ऑर्थोटोलिडाइन परीक्षण। ऑर्थोटोलिडाइन के द्वारा जो है अवशिष्ट क्लोरीन का पता लगाया जा सकता है। नेक्स्ट है कि क्लोरीन गैस का उपयोग किसके निर्माण में किया जाता है? तो क्लोरीन गैस का निर्माण दोस्तों ये ब्लीचिंग पाउडर में करते हैं, ऑप्शन सी हो जाएगा। कौन सी गैस जो है पानी को शुद्ध करने के लिए उपयोग में लाई जाती है? तो पानी को शुद्ध करने के लिए क्लोरीन गैस का प्रयोग करते हैं, ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कह कि मिलान करने के लिए, चलिए मिलान इसको करते हैं। वॉशिंग सोडा जो है ये इसका फॉर्मूला होता है होता है सोडियम कार्बोनेट। वॉशिंग सोडा का जो फॉर्मूला होता है सोडियम कार्बोनेट, सोडियम जो है कार्बोनेट हो जाएगा। जबकि कास्टिंग सोडा सोडा जो होता है दोस्तों ये सोडियम हाइड्रोक्साइड इसका रासायनिक सूत्र होता है। नीला थोथा का फॉर्मूला होता है कॉपर सल्फेट, कॉपर सल्फेट जो है नीला थोथा होता है और हाइपो जो है सोडियम थायोसल्फेट होता है। तो इस प्रकार जो है इसका आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। हेलोजन में सबसे अधिक अभिक्रियाशील तत्व कौन सा है? तो इसका आंसर यानी फ्लोरीन हो जाएगा। फ्लोरीन जो है हेलोजन में सबसे अधिक अभिक्रियाशील तत्व है।
चलिए अगला क्वेश्चन है कि एम कक्षा में शामिल हो सकने वाले इलेक्ट्रॉन की अधिकतम संख्या कितनी होती है? तो अभी आपको बताए थे के एल एम यानी तीसरा सेल है, तो तीसरा सेल में जो है दो आठ अट्ठारह यानी अट्ठारह हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। परमाणु संख्या छप्पन वाले तत्व किस समूह से संबंधित है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ये एस, एस समूह से संबंधित है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। एल कक्षा में रखे जा सकने वाले इलेक्ट्रॉन की अधिकतम संख्या पूछा है, तो के एल यानी दूसरा कक्षा है, तो दो आठ यानी दूसरा कक्षा में आठ होता है। के कोष में, तो के कोष में हम सभी लोग जानते हैं के चालू होता है यानी के से ही शुरुआत होता है, तो के कोष में जो है दोस्तों इलेक्ट्रॉन की संख्या जो है ये दो हो जाएगा। नेक्स्ट है कि यदि घोल से धातु ए और धातु बी, बी को प्रस्था-, यानी प्रतिस्थापित, प्रतिस्थापित करते हैं तो धातु ए डैश होगा, यानी यदि घोल से धातु ए और धातु बी को प्रतिस्थापित करते हैं तो धातु ए जो है क्या होगा? तो धातु ए का मान जो है वो बी की तुलना में अधिक अभिक्रियाशील होगा, तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है कि धातु की विशेषताएं क्या है? तो धातु का जो विशेषताएं हैं वो क्या हो जाएगा दोस्तों? धातु विद्युत एवं ऊष्मा का सुचालक होती है, सामान्य तापमान पर ठोस होती है और पारदर्शी होती है तथा पॉलिश करने पर चमकती है, तो इसका आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि धातुओं के बारे में कौन सा कथन जो है वो सही नहीं है? तो धातुओं के बारे में दोस्तों कथन जो है कौन सही नहीं है? प्रथम कथन है कि सभी धातुएं कठोर और दृढ़ होती है, तो ये सही है। धातुओं का गलनांक और क्वथनांक उच्च होता है, यानी गलनांक और क्वथनांक दोनों उच्च होता है, तो ये भी सही है। धातुएं चमकदार होती है और उन्हें पॉलिश किया जा सकता है, तो ये भी सही है। धातुएं आघातवर्धनीयता और तन्य नहीं हो सकता है, तो दोस्तों ये गलत दिया गया है। धातुओं के पतले तार खींचे जाने के गुण को क्या कहते हैं? तो धातुओं के पतले तार खींचे जाने वाले गुण को क्या कहते हैं? तो इसे तन्यता कहते हैं। नेक्स्ट है कौन सा एक धनायन है, यानी कौन एक धनायन है? तो इसमें हो जाएगा अमोनिया जो है एक धनायन है। धनात्मक, धनात्मक रूप से आवेशित किए गए आयन को धनात्मक कहा जाता है, जबकि ऋणात्मक रूप से आवेशित आयन को ऋणात्मक कहा जाता है। चलिए हाइड्रोक्साइड का जो प्रतीक होता है ओ एच, नाइट्रेट का एन ओ थ्री, कार्बोनेट का जो है सी ओ थ्री का, और जबकि इस पर माइनस चार्ज, इस पर भी माइनस चार्ज और उस पर दो माइनस चार्ज होता है। अमोनिया पर जो है एन एच फोर पर एक प्लस चार्ज होता है। बैटरी के धनात्मक ध्रुव से जोड़े गए इलेक्ट्रोड को क्या कहते हैं? यानी बैटरी के धनात्मक ध्रुव से जोड़े गए इलेक्ट्रोड को क्या कहते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ये एनोड कहते हैं, धनात्मक ध्रुव को एनोड कहते हैं।
चलिए अगला क्वेश्चन है कि डैश धातु केवल विद्युत अपघटन के द्वारा जो है निकाला जा सकता है। तो दोस्तों ये हो जाएगा यानी एल्युमिनियम विद्युत अपघटन के द्वारा निकाला जा सकता है। अमोनिया का एक गुण क्या है? तो अमोनिया का जो एक गुण है दोस्तों ये इसका जलीय मिश्रण लाल लिटमस को नीले रंग में बदल देता है, यानी अमोनिया लाल लिटमस को नीले लिटमस में बदल देता है। नेक्स्ट है कि संक्रमण तत्व क्या होते हैं? तो संक्रमण तत्व जो होता है दोस्तों वह वह तत्व जिनके दो सबसे बाहरी सेल अधूरे होते हैं उसे संक्रमण तत्व कहते हैं, जो कि एलपी में पूछा गया है। नहीं, वह तत्व जिसके दो बाहरी सेल जो है अधूरे होते हैं उसे संक्रमण तत्व कहते हैं। छठे आवर्त में बत्तीस तत्व होते हैं, जबकि जिसमें आठ समान है, दस संक्रमक है यानी संक्रमण है और चौदह जो है वो दुर्लभ मृदा तत्व होते हैं। यानी छठे आवर्त में टोटल बत्तीस तत्व होते हैं, जिसमें आठ तो समान होते हैं, दस संक्रमण होते हैं और चौदह जो है वो दुर्लभ मृदा तत्व होते हैं। नेक्स्ट है कि संक्रमण तत्व के बाईं ओर धात्विक तत्व और दाईं ओर अधात्विक तत्व रखे गए हैं। यानी संक्रमण तत्व जो है इसके बाईं ओर धात्विक तत्व होते हैं और सॉरी बाईं ओर धात्विक तत्व होते हैं और दाईं ओर अधात्विक तत्व होते हैं। संक्रमण संक्रमण तत्व को डी ब्लॉक के अंतर्गत आते हैं, यानी संक्रमण तत्व जो है ये डी ब्लॉक के अंतर्गत आते हैं। एफ ब्लॉक तत्व को आंतरिक संक्रमण तत्व कहा जाता है। एफ ब्लॉक तत्व को आंतरिक संक्रमण तत्व कहा जाता है। आधुनिक आवर्त सारणी में परमाणु संख्या अंठावन से इकहत्तर वाले तत्व को क्या कहते हैं? तो अंठावन से इकहत्तर वाले तत्व को दोस्तों इसे हम सभी लोग जानते हैं लेंथेनाइड श्रेणी कहते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा यानी लेंथेनाइड। डैश समूह अठारह के तत्व है, तो अठारह के तत्व कौन सा है? तो इसका आंसर हो जाएगा ये उत्कृष्ट गैस जो है ये अठारहवें समूह के तत्व है। नेक्स्ट है कि समूह सत्रह के समूह सत्रह से संबंधित तत्वों को क्या कहते हैं? तो सत्रह वाले यानी सत्रह वाले समूह के तत्व को दोस्तों इसे यानी हेलोजन समूह कहते हैं। तो ऑप्शन सी हो जाएगा हेलोजन। इसे हेलोजन के रूप में जाना जाता है क्योंकि वे लवण देने के लिए धातुओं के साथ प्रतिक्रिया करते हैं। चलिए यहाँ पे दिया गया है समूह संख्या, समान नाम और बंधन के लिए इलेक्ट्रॉनिक संख्या। क्षारीय धातु जो है वह समूह एक में है और इसका बंधन की इलेक्ट्रॉनिक संख्या एक होता है, जबकि जो है क्षारीय मृदा धातु ये समूह संख्या दो में है और इसमें इलेक्ट्रॉनिक संख्या जो है दो होता है। कार्बन समूह जो है चौदह में होता है, समूह चौदह में होता है और इसमें जो है चार जो इलेक्ट्रॉन होता है। नाइट्रोजन समूह पंद्रह में होता है और इसमें पाँच होता है, जबकि ये पंद्रह समूह में है। चाल्कोजन ये सोलहवां समूह के सदस्य है और इसमें चाल्कोजन में छः इलेक्ट्रॉन संख्या होती है और सत्रहवां हेलोजन समूह होता है और इसमें सात इलेक्ट्रॉन की संख्या होती है।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, जब मैग्नीशियम रिबन हवा में जलाया जाता है तो कौन सा यौगिक उत्पन्न होता है? तो ये मैग्नीशियम ऑक्साइड हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। रिबन के जलाने पर एक चमकदार सफ़ेद रोशनी पैदा होती है। यह प्रतिक्रिया एक अत्यधिक ऊष्माक्षेपी प्रतिक्रिया है, अर्थात इसमें बहुत अधिक गर्मी जो है उत्पन्न होती है। नेक्स्ट है कि सोडियम कार्बोनेट को हाइड्रो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल से अभिक्रिया कराने में उत्पन्न गैस कौन सी होगी? तो इसमें उत्पन्न जो गैस होगी कार्बन डाइऑक्साइड हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। अम्ल धातु ऑक्साइड के साथ अभिक्रिया करके लवण और जल देते हैं, जबकि सभी क्षारक अम्ल से क्रिया करके उदासीन हो जाते हैं तथा लवण और जल बनाते हैं। क्षारक के विलयन से विद्युत विद्युत धारा का प्रवाह हो सकता है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि चूने के पानी में कार्बन डाइसल्फाइड गैस प्रभावित कर, प्रभावित करने पर यह दूधिया हो जाता है, ऐसा किसके निर्माण के कारण होता है? तो ये कैल्शियम कार्बोनेट के निर्माण के कारण जो है ये दूधिया हो जाता है, जो कि एलपी टेक्नीशियन में पूछा गया है। कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट साबुन के साथ क्रिया करके अघुलनशील यौगिक बनाता है। यह साबुन की सफाई क्षमता को कम कर देता है। चलिए अगला पॉइंट है, लेड नाइट्रेट को जोरदार ढंग से गर्म करते समय निकलने वाली बुरे रंग की गैस का नाम बताइए। तो निकलने वाले जो बुरा गैस है उसका नाम है नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड हो जाएगा। जबकि नाइट्रोजन डाइऑक्साइड का फॉर्मूला होता है N O two, nitrogen pentaoxide का फॉर्मूला होता है N two O five, nitro dinitrogen oxide का फॉर्मूला होता है N two O, N two O, nitric oxide का फॉर्मूला होता है एन ओ। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तापीय अपघटन के दौरान अमोनिया नाइट्रेट उत्पन्न करता है। तो अमोनिया जो नाइट्रेट उत्पन्न करता है एन टू ओ और एच टू ओ उत्पन्न करता है, एन टू ओ और एच टू ओ उत्पन्न करता है। तापीय अपघटन के दौरान अमोनिया नाइट्रेट एन टू ओ और एच टू ओ उत्पन्न करता है। पानी में मिलाने पर मिलाने पर अमोनिया हल्का अम्ल बनता है। पानी में मिलाएंगे तो अमोनिया हल्का अम्ल बनता है। यह अम्ल आँख, नाक और त्वचा में जलन पैदा कर सकता है। अमोनिया नाइट्रेट एक अकार्बनिक यौगिक है, अकार्बनिक यौगिक है। चूना पत्थर के ऊष्मीय अपघटन के परिणाम स्वरूप इनमें से कौन सी गैस उत्पन्न होती है? तो दोस्तों चूना पत्थर के ऊष्मीय अपघटन के परिणाम स्वरूप जो है इसमें कार्बन डाइऑक्साइड जो है गैस उत्पन्न होती है। पोटेशियम सल्फेट और बेरियम क्लोराइड के बीच अपक्रिया होने पर अवक्षेप अवक्षेप के रूप में कौन सा पदार्थ जो है वो बनता है? तो इसका आंसर हो जाएगा यानी बेरियम सल्फेट बनता है, ऑप्शन डी।
लेड नाइट्रेट और पोटेशियम आयोडाइड आयोडाइड के बीच अभिक्रिया डैश का एक उदाहरण है। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ये द्विविस्थापन अभिक्रिया का एक उदाहरण है। क्लोर एल्कली प्रक्रिया में तीन उत्पाद डैश और डैश उत्पन्न होते हैं। तो क्लोर एल्कली में तीन उत्पाद होते हैं दोस्तों, ये होते हैं हाइड्रोजन, क्लोरीन और NaOH होता है। हाइड्रोजन, क्लोरीन और NaOH होता है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित असंतुलित समीकरण द्वारा निश्चित किए गए अनुसार प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में क्रमशः कितने जल और कार्बन डाइऑक्साइड अणु भाग लेते हैं, यानी कितने जल और कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो भाग लेते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसमें कहा है कितने, यानी कितने जल और कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो अणु भाग लेते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों इसमें चार जल और छः जल और छः कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो भाग लेते हैं। कौन सी धातु सबसे अधिक अभिक्रियाशील है? तो सबसे अधिक अभिक्रियाशील अगर धातु पूछा है तो कैल्शियम हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए कैल्शियम। चलिए अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित रासायनिक अभिक्रिया के लिए संतुलित अभिक्रिया कौन सी है? जब बेरियम सल्फेट को एल्युमिनियम क्लोराइड के साथ जोड़ेंगे तो ये बेरियम क्लोराइड और एल्युमिनियम सल्फेट बनेगा। तो इसमें हो जाएगा इसका आंसर ऑप्शन नंबर दोस्तों ये बी, यानी three B S O four plus two A L C L three मिलकर three B S C L two बनेगा plus L two into S O four का होल ट्वाइस बनेगा। चलिए अगला क्वेश्चन जो है, करा दी गई अभिक्रिया डैश का उदाहरण है। ये जो यहाँ पे दिया गया अभिक्रिया किसका उदाहरण है? तो दोस्तों यहाँ पे हो जाएगा टू एल्युमिनियम है और लोहा F E two O three मिलकर A L two O three plus two F E बनेगा। तो ये कौन सी अभिक्रिया है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ये विस्थापन अभिक्रिया है। यानी यहाँ पे भी दो एल्युमिनियम है, यहाँ भी दो एल्युमिनियम है, यहाँ पे दो लोहा है तो यहाँ पे भी दो लोहा है, यहाँ पे ओ थ्री है तीन ऑक्सीजन है तो यहाँ पे भी तीन ऑक्सीजन है। तो यहाँ पे जो है एल्युमिनियम ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करके और लोहा यहाँ पे अब साथ अब क्रिया किया है, तो ये जो विस्थापित हुआ है यानी जितना इधर था उतना ही इधर भी है, तो ये विस्थापन अभिक्रिया हो जाएगा। करा दी गई अभिक्रिया में से कौन सा तत्व जो है आयन के रूप में कार्य करता है? तो आयन के रूप में जो है कौन सा तत्व कार्य करेगा? तो इसका आंसर यानी बी हो जाएगा, केवल सी एल टू जो है आयन के रूप में अभिक्रिया करेगा। नेक्स्ट कौन सी अभिक्रिया जो है संभव होगी, कौन सी अभिक्रिया जो है वो संभव होगी? तो इसका आंसर यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, C U S O four plus C A बराबर यानी C A S O four plus C U हो बनेगा। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा।
बेंजीन में सिग्मा और पाई आबंध की संख्या कितनी है? तो बेंजीन में जो है वो सिग्मा और पाई बंध यानी पाई आबंध पूछा है, तो इसका आंसर हो जाएगा नहीं बारह सिग्मा और तीन पाई बंधन होता है, तो ऑप्शन नंबर इसका एक करेक्ट हो जाएगा। बेंजीन के संबंध में कौन सा गुण जो है वो सत्य नहीं है? तो यह जल की तुलना में हल्का होता है बेंजीन, तो ये सही है। यह कालिक की ज्वाला से जलता है, तो ये भी सही है। यह हल्के पीले रंग का होता है, तो दोस्तों ये गलत है। यह जल में अमिश्रणीय होता है, तो ये भी सही है, यानी ऑप्शन नंबर सी जो है ये गलत दिया गया है। नेक्स्ट है कि कौन सा सजातीय श्रेणी का समूह बनाता है? तो सजातीय श्रेणी का जो समूह बनाता है ये इथाइन, प्रोपाइन और ब्यूटाइन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है कि पेंटेन का अनुसूत्र सी फाइव एस बारह है, तो इसमें से हो जाएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ये यानी सोलह सहसंयोजक बंधन हो जाएगा, option number C. Bleaching powder बनाने में शामिल सही रासायनिक अभिक्रिया को पहचानिए, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट है कि कार्बन मोनोऑक्साइड और ऑक्सीजन से कार्बन डाइऑक्साइड का बनना इनमें से क्या किसका उदाहरण है? तो दोस्तों ये हो जाएगा संयोजन अभिक्रिया का उदाहरण है, ऑप्शन नंबर सी। मीथेन और क्लोरीन गैस से मिथाइल क्लोराइड का बनना किस प्रकार की अभिक्रिया है? तो इसका आंसर हो जाएगा हो जाएगा ये प्रतिस्थापन अभिक्रिया। चलिए अगला क्वेश्चन है कि मीथेन और क्लोरीन गैस से मिथाइल क्लोराइड का बनना किस प्रकार की अभिक्रिया है? तो दोस्तों मीथेन और क्लोरीन गैस से मिथाइल अल्कोहल का बनना ये किस प्रकार का अभिक्रिया है? तो ये हो जाएगा दोस्तों प्रतिस्थापन अभिक्रिया, ऑप्शन नंबर सी प्रतिस्थापन अभिक्रिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दी गई रासायनिक अभिक्रिया में निम्न से कौन सी रासायनिक जातियाँ क्रमशः ऑक्सीकारक और अपचायक के रूप में कार्य करती है? यहाँ पे अभिकारक दिया गया है और कारक कौन सा ऑक्सीकारक और अपचायक के रूप में कार्य करती है? तो लोहा जो है ऑक्सीकारक के रूप में कार्य करता है और अपचायक के रूप में एल्युमिनियम कार्य करता है। तो इस प्रकार इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट है कि कौन सा अभिकारक ए के स्थान पर आएगा और उदासीन अभिक्रिया प्रदान करेगा, यानी कौन सा अभिकारक जो है यानी ए के स्थान पर आएगा और यह उदासीन अभिक्रिया प्रदान करेगा, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? चलिए दोस्तों इसका आंसर जो है ये हो जाएगा यानी हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एक स्थान पर आएगा और ये उदासीन अभिक्रिया प्रदान करेगा, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। रोगाणुमुक्त पेयजल बनाने के लिए किस रासायनिक का उपयोग किया जाता है? रोगाणुमुक्त पेयजल बनाने के लिए किस रासायनिक का उपयोग करते हैं?
तो इसका आंसर हो जाएगा यानी सी ए ओ सी यानी C A O C L two हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी का प्रयोग करते हैं रोगाणुमुक्त पेयजल बनाने के लिए C A O C L two का प्रयोग करते हैं। कैल्शियम क्लोराइड यानी कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड हो जाएगा। वॉशिंग सोडा किस प्रक्रिया के द्वारा जो है वो प्राप्त करते हैं, यानी वॉशिंग सोडा जो है किस प्रक्रिया के द्वारा प्राप्त करते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ये N A two C O three के पुनः क्रिस्टलीकरण के द्वारा जो है वॉशिंग सोडा प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिल्वर नाइट्रेट के जलीय विलयन को सोडियम क्लोराइड विलयन में मिलाए जाने पर क्या होता है? तो इस, इसका आंसर हो जाएगा यानी सिल्वर क्लोराइड का सफ़ेद अवक्षेप उत्पन्न होता है, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट की जल के साथ कैल्शियम ऑक्साइड की संयोजन अभिक्रिया के फलस्वरूप इनमें से कौन सा उत्पाद बनता है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ये कैल्शियम हाइड्रोक्साइड यानी कैल्शियम हाइड्रोक्साइड उत्पाद बनता है। यानी जल के साथ कैल्शियम ऑक्साइड की संयोजन अभिक्रिया के फलस्वरूप कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जब कैल्शियम ऑक्साइड पानी के साथ अभिक्रिया करता है तो डैश का निर्माण उत्पाद के रूप में होता है। यानी जब कैल्शियम ऑक्साइड पानी के साथ अभिक्रिया करता है तो डैश का निर्माण उत्पादक के रूप में होता है। तो इसका आंसर हो जाएगा कास्टिक चूना का निर्माण जो है उत्पादक के रूप में होता है। निम्नलिखित तत्वों में से किसमें कुल तीन कोश और बाहरी कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं? यानी किस तत्व में कुल तीन कोश और बाहरी कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा हो जाएगा दोस्तों आर्गन, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है कि डैश परमाणु का आयतन जो है सबसे कम होता है। डैश परमाणु का आयतन जो है सबसे कम होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा हीलियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के संबंध के बारे में कौन सा बिंदु जो है वो सही है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ये या किसी परमाणु के कोश में इलेक्ट्रॉन की भी व्यवस्थापन करना ये सही है। नेक्स्ट कह रहा कि या उपकोषों में इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन का व्यवस्थापन करता है, ये भी सही है। या किसी परमाणु की कक्षों में इलेक्ट्रॉन का यानी व्यवस्थापन करता है, तो उपयुक्त सभी कथन जो है वो सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जब सोडियम क्लोराइड के पानी में बने घोल की मदद से बिजली पारित होती है तो कौन सा उत्पाद बनता है? तो दोस्तों ये सोडियम हाइड्रोक्साइड बनता है। जब सोडियम क्लोराइड के पानी में बने घोल की मदद से बिजली पारित करते हैं तो सोडियम हाइड्रोक्साइड बनता है। नेक्स्ट पॉइंट है कि सोडियम हाइड्रोक्साइड एक उच्च कोटि का क्षार है जिसका रासायनिक सूत्र होता है N A O H। Sodium hydroxide का दाहक सोडा यानी कास्टिक सोडा भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सोडियम हाइड्रोक्साइड का प्रयोग हम लोग कहाँ करते हैं? तो इसका उपयोग साबुन बनाने में करते हैं, पेट्रोलियम साफ करने में, दवा बनाने में, कपड़ा एवं कागज़ बनाने में भी प्रयोग करते हैं। कारखानों को साफ करने में, रियान बनाने में सोडियम हाइड्रोक्साइड का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट है कि सोडियम कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के विलयन से जब कार्बन डाइऑक्साइड गुजरती है तो बनने वाला अवक्षेप यानी बनने वाला अवक्षेप का रंग कैसा होगा? तो बनने वाला जो अवक्षेप का रंग होगा वो नीला हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित विद्युत अपघटकों के विलयन में से किसको कार की बैटरी में प्रयोग किया जाता है? तो कार की बैटरी में सल्फ्यूरिक अम्ल का प्रयोग करते हैं, ऑप्शन सी हो जाएगा। कौन सा विषम को पहचानिए? तो इसमें से विषम कौन है? तो एन ए ओ एच जो है इसमें से विषम हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यानी ब्लैक एंड वाइट फोटोग्राफी में से इनमें से किस रासायनिक का उपयोग करते हैं? तो ब्लैक एंड वाइट फोटोग्राफी में दोस्तों यानी ये सिल्वर ब्रोमाइड का प्रयोग करते हैं। तेज़ी से खाना खाने यानी खाना पकाने के लिए किस यौगिक का उपयोग करते हैं? तो तेज़ी से खाना पकाने के लिए दोस्तों उसमें हम लोग एन ए यानी सोडियम बाइकार्बोनेट का प्रयोग करते हैं, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जब जिंक के कण तनु सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ अभिक्रिया करता है तो बनने वाला उत्पाद डैश होगा। तो बनने वाला जो उत्पाद होगा दोस्तों ये जिंक सल यानी सल्फेट होगा, option number C Z N S O four हो जाएगा। एम सतह में समाहित किए जा सकने वाले इलेक्ट्रॉन की संख्या तो के एल एम एम में अठारह हो जाएगा। नेक्स्ट है कि नेक्स्ट पॉइंट है कि इलेक्ट्रॉन कोश, जिसमें एक ऊर्जा स्तर सिद्धांत भी कहा जाता है, वह क्षेत्र है जहां इलेक्ट्रॉन एक परमाणु के नाभिक के चारों ओर घूमते हैं। कोषों में इलेक्ट्रॉन भरने का समान सूत्र टू एन स्क्वायर है, जहां एन कोषों की संख्या है। चलिए के में जो है दो इलेक्ट्रॉन, जबकि एल में आठ, एम में अठारह और एन में बत्तीस और ओ में पचास। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों के का जो एन की संख्या है वो ए है, एक डालेंगे तो ये दो हो जाएगा। एल में अगर दो डालते हैं तो दो दूनी चार और दो, इसका जो फॉर्मूला था टू एन स्क्वायर, यानी एक डालेंगे तो दो, फिर दो डालेंगे तो आठ, तीन डालेंगे तो अठारह, चार डालेंगे तो बत्तीस और पाँच डालेंगे तो पचास होगा। चलिए अगला क्वेश्चन कि कौन सा कथन जो है वो गलत दिया गया है। तो इसमें जो है प्रथम कथन है कि एक आवर्त में बाएं से दाएं चलते समय तत्वों की रासायनिक प्रतिक्रिया पहले घटती है और फिर बढ़ जाती है। नेक्स्ट है कि यानी आवर्तिक तालिका के समूह में नीचे जाने पर गैर धातुओं की रासायनिक प्रतिक्रिया बढ़ जाती है। दोस्तों गैर धातु की रासायनिक प्रतिक्रिया जो है वो घट जाती है, तो बी जो है वो गलत है और ए सही है। तो ऑप्शन नंबर ए जो है वो करेक्ट हो जाएगा कि कथन ए सही है और बी गलत है। नेक्स्ट है कि उन्नीसवीं नेक्स्ट इसका पॉइंट है कि मेंडलीफ के आवर्त नियम के अनुसार तत्वों के भौतिक एवं रासायनिक गुण उनके परमाणु भार के आवर्त फलन होते हैं। आधुनिक आवर्त सारणी मोस्ले के नियम के द्वारा जो है आधारित है, जो कि उन्नीस सौ तेरह में दिया था। आधुनिक आवर्त सारणी के अनुसार तत्वों के गुण उनके परमाणु संख्या के आवर्त फलन होते हैं, यानी तत्वों के जो गुण है वो परमाणु संख्या के आवर्त पर निर्धारित होते हैं। नेक्स्ट की मेंडलीफ द्वारा बनाई गई आवर्त सारणी में नौ वर्ग और सात आवर्त थे, नौ वर्ग और सात आवर्त थे, जो कि मेंडलीफ के द्वारा बनाया गया था। नेक्स्ट है कि संक्रमण तत्व के लिए इनमें से कौन सा कथन जो है सर्वाधिक उपयुक्त है? तो संक्रमण तत्व के लिए दोस्तों इसमें बाहरी कोश में से तीन अपूर्ण होते हैं, इसके बाहरी कोशों में से तीन अपूर्ण होते हैं, उसी संक्रमण तत्व के अंतर्गत आता है। जबकि नेक्स्ट पॉइंट है कि नाइट्रोजन के एक रासायनिक तत्व है, नाइट्रोजन जो है एक रासायनिक तत्व है जिसका प्रतीक एन होता है। नाइट्रोजन की परमाणु संख्या सात होता है, जबकि पृथ्वी के वायुमंडल में नाइट्रोजन अठहत्तर प्रतिशत विद्यमान है। नाइट्रोजन गैस का उपयोग आइसक्रीम बनाने में किया जाता है। बिजली के बल्बों में नाइट्रोजन भरने से उसकी जीवन अवधि जो है वो बढ़ जाती है। आधुनिक आवर्त सारणी में रक्त यानी आधुनिक आवर्त सारणी में समूह में नीचे की ओर जाने पर नए कोषों के जोड़ने की वजह से क्या होता है? नीचे जाने पर नए कोषों के जुड़ने की वजह से क्या होता है? तो चलिए इसका आंसर देखते हैं। चलिए इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों, यानी परमाणु आकार एवं नाभिकीय आवेश में वृद्धि होती है। नीचे जाने पर परमाणु आकार और नाभिकीय आवेश में वृद्धि होती है। जब सोडियम क्लोराइड के जलीय यानी जलीय घोल के बीच में बिजली प्रवाहित की जाती है तो उनमें किस रूप में विघटित हो जाता है? तो ये N A O H plus S two plus C L two के रूप में विघटित हो जाता है। जबकि नेक्स्ट पॉइंट है कि सोडियम हाइड्रोक्साइड एक उच्च कोटि का क्षार है और इसका फॉर्मूला होता है सोडियम हाइड्रोक्साइड का N A O H. Sodium hydroxide को दाहक सोडा यानी कास्टिक सोडा भी कहते हैं। सोडियम हाइड्रोक्साइड जो है इसका उपयोग साबुन उद्योग में, रियान बनाने में, प्रयोगशाला में, अभिकारक के रूप में हम लोग करते हैं। नेक्स्ट है कि कौन सा निम्नलिखित अभिक्रिया का उत्पाद क्या होगा? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा यानी ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा, C S three C double H हो जाएगा, यानी मेथनॉल हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि किस विद्युत अपघट्य का प्रयोग डेनियल सेल में करते हैं। तो डेनियल सेल में किसका प्रयोग करते हैं? तो S two S O four का प्रयोग करते हैं डेनियल सेल में। नेक्स्ट है कि सोडियम सल्फेट का जल में विलयन का अक्रिय इलेक्ट्रोडों के प्रयोग से विद्युत अपघटन किया जाता है। कैथोड और एनोड पर क्रमशः उत्पाद कौन से हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ये O two और एस ओ टू, ये जो है कैथोड और एनोड पर क्रमशः उत्पाद है।
फास्फोरस के एक परमाणु में कितने संयोजी इलेक्ट्रॉन होते हैं? तो फास्फोरस के एक परमाणु में जो है दोस्तों ये पाँच संयोजी इलेक्ट्रॉन होते हैं। पोटेशियम की परमाणु संख्या उन्नीस है, इसकी द्रव्यमान संख्या उनचालीस है, तो इसके परमाणु में न्यूट्रॉन की संख्या कितना होगा? तो न्यूट्रॉन की संख्या दोस्तों ये हो जाएगा बीस, ऑप्शन नंबर ए बीस हो जाएगा। नेक्स्ट है कि एक ही यानी डैश यदि एक तत्व के एक परमाणु के नाभिक में ग्यारह प्रोटॉन है, बारह न्यूट्रॉन होते हैं, तो तत्वों की द्रव्यमान संख्या कितना हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ये तेईस, यानी बारह ग्यारह तेईस हो जाएगा। एन एच फोर का होल ट्वाइस एस ओ फोर के एक अणु में कितने परमाणु होते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों पंद्रह परमाणु होते हैं, यानी सभी को जोड़ेंगे तो पंद्रह हो जाएगा। नाइट्रोजन का दो, हाइड्रोजन का आठ, सल्फर का एक और ऑक्सीजन का चार, तो सब मिला के पंद्रह हो जाएगा। नेक्स्ट है कि किसी एक सेल में समायोजित किया जा सकने वाले इलेक्ट्रॉन की अधिकतम संख्या किस सूत्र पर निर्भर करती है? तो अधिकतम संख्या निकालने का फॉर्मूला टू एन स्क्वायर है, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी परमाणु के के कोषों में समायोजित किए जा सकने वाले अधिकतम इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी है? तो के कोष में जो है सबसे अधिकतम संख्या जो है इलेक्ट्रॉन का वो दो होता है, तो इसका आंसर यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। बाहरी कोष में उपस्थित इलेक्ट्रॉन की संख्या को क्या कहते हैं? तो बाहरी कोष में उपस्थित इलेक्ट्रॉन की संख्या को संयोजन इलेक्ट्रॉन कहते हैं। मैग्नीशियम की परमाणु संख्या बारह है, तो इसकी संयोजकता तो दो, आठ और दो, तो दो इसकी संयोजकता हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है कि निम्न धातु में से कौन सी धातु आयरन क्लोराइड से लोहे को विस्थापित करता है? तो लोहे को विस्थापित करता है दोस्तों ये जस्ता, ऑप्शन नंबर डी जो है ये जस्ता आयरन क्लोराइड को लोहे से विस्थापित करता है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। सबसे कठोर तत्व पूछा है, तो सबसे कठोर तत्व कौन सा हो जाएगा? देखिए यहाँ पे सबसे कठोर तत्व जो है तो इसका जो आंसर हो जाएगा दोस्तों ये हीरा सबसे कठोर तत्व है। टंका सीसा और टीन का मिश्रण है, तो सीसा और टीन इसका जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कोणीय विस्थापन का मात्रक जो है क्या होता है? तो कोणीय विस्थापन का मात्रक दोस्तों ये रेडियन होता है, ऑप्शन नंबर ए। पानी के एक अणु में हाइड्रोजन के द्रव्यमान और ऑक्सीजन के द्रव्यमान का अनुपात हमेशा कितना होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा हो जाएगा दोस्तों ये यानी हाइड्रोजन का एक और ऑक्सीजन का आठ हो जाएगा। जब बर्फ़ पिघलती है तो बर्फ़ का जो है तो आयतन जो है वो घटता है, तो इसका आंसर यानी आयतन घटता है। क्लोरीन गैस क्लोरीन क्लोरीन के दो समस्थानिक का मिश्रण है जिनका अनुपात तीन अनुपात एक होता है। ये दोनों समस्थानिक निम्न में से कौन सा है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ये दोनों समस्थानिक है क्लोरीन पैंतीस और क्लोरीन सैंतीस, तो ऑप्शन नंबर ए जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
पच्चीस डिग्री सेल्सियस पर एक रिक्त बर्तन में इथेन और हाइड्रोजन के समान द्रव्यमान को मिलाया जाता है तो हाइड्रोजन द्वारा जोड़ लगाए गए कुल दबाव का अंश क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों यानी पंद्रह अनुपात सोलह। मैग्नीशियम रिबन को जलाने से सफ़ेद राख उत्पन्न होती है, जिसे डैश बनाने के लिए पानी में घोला जाता है। तो दोस्तों ये मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड बनाने के लिए जो है इसे पानी में घोला जाता है। जबकि मैग्नीशियम का परमाणु संख्या बारह होता है। मैग्नीशियम को का बाहरी जो कक्षा में इलेक्ट्रॉन होता है दो होता है, इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो आठ दो है। मैग्नीशियम एक क्षार मृदा धातु है जो आवर्त सारणी के वर्ग टू में रखा गया है। जब अम्ल धातु के कार्बोनेट के साथ अपक्रिया करता है तो डैश बनता है। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ये इनमें से सभी बनता है, यानी पानी, नमक और कार्बन डाइऑक्साइड बनता है। फेरस फेरस सल्फेट को गर्म करने पर किस ठोस उत्पाद का निर्माण होता है? तो ये हो जाएगा यानी फेरिक ऑक्साइड का निर्माण होता है जब फेरस सल्फेट को गर्म करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा वनस्पति तेल के हाइड्रोजनीकरण में उत्प्रेरक के रूप में उपयोग करते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ये nickel, option number C nickel हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है कि खाद्य पदार्थ को ऑक्सीकरण होने से रोकने के लिए किस गैस का उपयोग करते हैं? तो ये नाइट्रोजन गैस का उपयोग करते हैं। खाद्य पदार्थ को ऑक्सीकरण होने से रोकने के लिए नाइट्रोजन गैस का प्रयोग करते हैं, जो कि एसएससी 2020 में और एएलपी 2018 में ये क्वेश्चन पूछा गया है। जबकि नेक्स्ट पॉइंट है कि नाइट्रोजन गैस का उपयोग चिप्स के पैकेट में भरा जाता है। नाइट्रोजन का जो परमाणु संख्या होता है वो सत्रह सॉरी सात होता है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित एजेंटों में से कौन सा पेयजल की शुद्धिकरण के लिए अच्छा है? तो पेयजल को जो शुद्धि करता है ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, ऑप्शन नंबर डी। वैसा पदार्थ जिसमें इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की क्षमता अधिक होती है उसे ऑक्सीकारक कहते हैं। सभी अधातु जो है ऑक्सीकारक का कार्य करती है। अपवाद में जैसे कार्बन, फास्फोरस और हाइड्रोजन है। ऑक्सीकारक जो है H N O three, K M N O four, ये सभी जो है ऑक्सीकारक है। नेक्स्ट है कि किसी रासायनिक प्रक्रिया के दौरान एक पदार्थ में हाइड्रोजन हाइड्रोजन की वृद्धि क्या कहलाती है? तो हाइड्रोजन की वृद्धि दोस्तों ये क्या कहलाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा यानी ये अपचयन कहलाता है, ऑप्शन नंबर बी अपचयन कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक तत्व का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास यहाँ पे दिया गया है और कह रहा है कि आवर्त सारणी में उस तत्व के ठीक निचले तत्व की परमाणु संख्या कितनी होगी? तो दो दो चार छः दस दो बारह तीन पंद्रह, पंद्रह के नीचे वाले जो तत्व होगा वो कौन सा होगा? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, चलिए देखते हैं। देखिए इसमें अठारह जो रहेंगे यानी पंद्रह में अठारह जो रहेंगे तो आठ पाँच तेरह दो एक तीन, यानी निचले वाले वाले जो तत्व होगा वो तैंतीस होगा, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट हो जाएगा।
चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। एक तत्व का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास यहाँ पे दिया गया है आठ दो दस चार चौदह। तो तत्व का नाम क्या है? यानी चौदह वाले जिसका परमाणु संख्या चौदह है वह कौन सा तत्व है? तो ये सिलिकॉन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। समभारिक परमाणु के विषय में कौन सा कथन जो है वो सही है? तो द्रव्यमान संख्या समान उसे समभारिक कहते हैं, परंतु परमाणु संख्या भिन्न हो तो ऑप्शन नंबर ए जो है करेक्ट हो जाएगा। यदि एल्युमिनियम की संयोजकता तीन है और ऑक्सीजन की दो है तो एल्युमिनियम ऑक्साइड का जो रासायनिक सूत्र बनेगा वो कौन सा हो जाएगा? तो A L two O three हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। कौन सी धातु ए आई यानी ए वन से कम अभिक्रियाशील है, सॉरी एल्युमिनियम से कम अभिक्रियाशील है? तो एल्युमिनियम से कम अभिक्रियाशील जो धातु है वो जिंक हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए जिंक। कौन सी धातु एल्युमिनियम सल्फेट विलयन से एल्युमिनियम को विस्थापित कर सकती है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ये मैग्नीशियम। मैग्नीशियम जो है एल्युमिनियम सल्फेट विलयन से एल्युमिनियम को विस्थापित कर सकती है। एक तत्व का परमाणु संख्या बीस है, उसकी रासायनिक गुण निम्न में से किस तत्व के समान होंगे? तो परमाणु संख्या बीस हो, जिसका परमाणु संख्या बीस है तो ये किसके समान होगा? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ये बेरिलियम के समान होगा, यानी बेरिलियम जिसका परमाणु संख्या चार है। चलिए द्विविस्थापन अभिक्रिया कौन सा नहीं है? कौन सा द्विविस्थापन अभिक्रिया नहीं है? तो ऑप्शन नंबर ए जो है ये द्विविस्थापन अभिक्रिया नहीं है। कौन सा रासायनिक समीकरण गलत है? कौन सा रासायनिक समीकरण जो है वो गलत है? तो ऑप्शन नंबर सी जो है इसका रासायनिक समीकरण वो गलत है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। कॉपर निम्न प्रकार से सांद्र नाइट्रिक अम्ल के साथ अभिक्रिया करके क्यूप्रिक नाइट्रेट और नाइट्रोजन डाइऑक्साइड बनाता है, जबकि यहाँ पे रासायनिक अभिक्रिया दिया गया है और करा कौन सा संतुलित समीकरण है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ये संतुलित रासायनिक अभिक्रिया है। करा कौन सा पानी के साथ कैल्शियम की अभिक्रिया के लिए सही नहीं है? पानी के साथ कैल्शियम की अभिक्रिया के लिए सही नहीं है, तो इसका आंसर यानी दो हो जाएगा। कैल्शियम तैर तैरना शुरू कर देता है, कैल्शियम तैरना शुरू कर देता है। नेक्स्ट है कि कैल्शियम ऑक्साइड जल के साथ अभिक्रिया के फलस्वरूप बुझे चूने का बनना डैश का उदाहरण है। तो बुझे चूने का बनना जो है ये संयोजन अभिक्रिया का उदाहरण है, तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। डैश का रासायनिक नाम कैल्शियम सल्फेट हेमिट्रेट होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ये प्लास्टर ऑफ पेरिस का जो रासायनिक नाम है कैल्शियम सल्फेट हेमिट्रेट। नेक्स्ट है कि बेकिंग सोडा के विनिर्माण के लिए किन यौगिक की आवश्यकता होती है? तो बेकिंग सोडा के निर्माण के लिए साधारण नमक, कार्बन डाइऑक्साइड और अमोनिया का प्रयोग करते हैं, ऑप्शन सी हो जाएगा।
घटती हुई प्रतिक्रिया के क्रम में व्यवस्थित आम धातुओं को इस प्रकार से जाना जाता है। तो आम धातुओं को दोस्तों किस नाम से जानते हैं? तो गति वृद्धि श्रृंखला के नाम से जानते हैं। अगला क्वेश्चन है कि कौन सी धातुओं के बारे में कथन जो है वो गलत दिया गया है। तो ये ऑप्शन नंबर डी जो है कि ये विद्युत ऋणात्मक होती है, ये कथन जो है धातु जो है वो गलत है। धातु जो है विद्युत धनात्मक होता है, ना कि विद्युत ऋणात्मक। तो ऑप्शन नंबर ए जो है गलत दिया गया है, जबकि फर्स्ट सेकंड और थर्ड सही है कि ये तन और आघात वर्धनीयता आघात वर्धनीयता होती है, ये सही है। इसका गलनांक और क्वथनांक उच्च होता है तो ये भी सही है। ये ताप और विद्युत का सुचालक होता है तो ये भी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित कथन को परीक्षण कीजिए। कह रहा है कि उपयुक्त में से कौन सा कथन जो है वो सही दिया गया है। चलिए इसमें प्रथम और थर्ड कथन जो है वो सही है, जो कि सेकंड और फोर्थ जो है गलत दिया गया है। पीतल, तांबा और जस्ते का मिश्रण है, ये सही है। पारदित सम्मिश्रण वे पदार्थ है जिसमें पारा अनिवार्यता सम्मिलित होते हैं, तो ये भी सही है। तो एक और तीन जो है वो सही है। अधिक मात्रा के कैल्शियम फास्फेट वाला सीमेंट क्या होते हैं? तो दोस्तों ये हो जाएगा यानी द्रुत द्रुत गति से जमता है। अधिक मात्रा वाला कैल्शियम फास्फेट वाला सीमेंट वो द्रुत गति से यानी जल्दी जम जाता है। तो ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सोडियम कार्बोनेट का रासायनिक सूत्र क्या हो जाएगा? तो इसका रासायनिक सूत्र हो जाएगा दोस्तों ये N A two C O three, option number D. Dash का रासायनिक नाम कैल्शियम सल्फेट डाइहाइड्राइड होता है। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ये जिप्सम, ऑप्शन नंबर सी। विरंजक चूर्ण का जल में मिश्रण करने पर कौन सा कौन सी गैस निष्कासित होती है? विरंजक चूर्ण को जल में मिश्रित करने पर जो है कौन सी गैस निष्कासित होती है? तो ये क्लोरीन गैस जो है ये निष्कासित होती है। जब विरंजक चूर्ण को जल में मिश्रित करते हैं तो क्लोरीन गैस जो है ये निष्कासित होती है। विरंजक चूर्ण जो है एक मिश्रित लवण है जिसको कैल्शियम हाइपोक्लोराइड भी कहते हैं। विरंजक चूर्ण को ब्लीचिंग पाउडर भी कहते हैं। विरंजक चूर्ण का उपयोग कीड़ा को नाश करने में करते हैं। विरंजक चूर्ण का निर्माण बेंचमान विधि द्वारा किया जाता है, जबकि ब्लीचिंग पाउडर का उपयोग पीने के जल को शुद्धिकरण, क्लोरोफॉर्म और क्लोरीन गैस बनाने में भी प्रयोग करते हैं। धोवन सोडा का रासायनिक सूत्र पूछा है तो N A two C O three ten H two O यानी धोवन सोडा है तो दस एच टू ओ हो जाएगा। काले चूना डैश बनाने के लिए पानी के साथ प्रतिक्रिया करती है। तो काले चूना जो है ये असलेख चूना बनाने के लिए जो है ये पानी के साथ अपक्रिया करती है। कौन सी गैस चूने के पानी को दूधिया कर देती है? तो ये C O two carbon dioxide जो है चूने के पानी को दूधिया कर देती है।
संगमरमर जो है इसका रासायनिक सूत्र होता है सी ए सी ओ थ्री। काले चूना का रासायनिक सूत्र होता है सी ए ओ, काले चूना का सी ए ओ, जबकि सी ओ यानी कार्बन मोनोऑक्साइड को दम घोटने वाला गैस भी कहते हैं। ओजोन का जो रासायनिक सूत्र होता है ओ थ्री होता है। ओजोन गैस समताप मंडल में पाया जाता है। कहाँ? तो समताप मंडल में ओजोन गैस पाया जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि किस यौगिक का उपयोग श्वेत श्याम फोटोग्राफी में प्रयोग करते हैं? तो दोस्तों ये सिल्वर क्लोराइड और सिल्वर ब्रोमाइड का प्रयोग जो है ये फोटोग्राफी में करते हैं। ब्लीचिंग पाउडर बनाने में किस गैस का प्रयोग करते हैं? तो ब्लीचिंग पाउडर पाउडर जो है इसे बनाने में क्लोरीन गैस का प्रयोग करते हैं हम लोग। चलिए A G plus C L minus के संयुक्त होने पर बनने वाला यौगिक क्या है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ये सिल्वर क्लोराइड। क्लोर क्षार प्रक्रिया द्वारा एन ए ओ एच के निर्माण के दौरान निम्नलिखित में से कौन सा आयरन कैथोड की ओर स्थानांतरित हो सकता है? तो इसका आंसर हो जाएगा यानी N A plus, sodium plus हो जाएगा हो जाएगा। वह ठोस पदार्थ जिसका सामान्य नाम शुष्क बर्फ है, तो शुष्क बर्फ यानी सूखे शुष्क बर्फ किसे कहते हैं? तो ये सी ओ टू कहते हैं, सूखे कार्बन डाइऑक्साइड को कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जब बेकिंग सोडा को गर्म किया जाता है तो यह डैश जल और कार्बन डाइऑक्साइड में परिवर्तित हो, हो जाता है। तो दोस्तों ये हो जाएगा ये सोडियम कार्बोनेट जल और कार्बन डाइऑक्साइड में परिवर्तित हो जा, हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी परमाणु की कक्षा में समायोजित किया जा सकने वाला इलेक्ट्रॉन की अधिकतम संख्या का फॉर्मूला पूछा है, तो टू एन स्क्वायर हो जाएगा, टू एन स्क्वायर। पानी के एक मोल में कितने अणु मौजूद रहता है? तो पानी के एक मोल में छः पॉइंट जीरो टू टू गुणे दस पावर तेईस अणु जो है मौजूद रहता है। जबकि अणुओं की संख्या कभी ऋणात्मक नहीं हो सकता है, अणुओं की संख्या कभी ऋणात्मक नहीं हो सकता है। किसी भी गैस के एक मोल का आयतन जो है बाईस पॉइंट चार लीटर होता है। किसी भी गैस का एक मोल का आयतन बाईस पॉइंट चार होता है। और धातु में आमतौर पर सबसे बाहरी कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? तो अगर धातु पूछे तो एक दो तीन तक होता है इलेक्ट्रॉन, और अधातु पूछा है तो धातु में जो है बाहरी कोष में पाँच छः सात या आठ इलेक्ट्रॉन होता है। तो इसको भी आप लोग ध्यान रखिएगा। ऑप्शन नंबर इसका जो है बी करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। देखिए एल कक्ष में रखे जा सकने वाले इलेक्ट्रॉन की जो है अधिकतम संख्या कितनी होगी? तो एल कक्ष में जो है ये बत्तीस इलेक्ट्रॉन की संख्या होती है। कार्बन डाइऑक्साइड में कार्बन की संयोजकता जो है वो कितनी होती है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ये यानी चार। कार्बन डाइऑक्साइड में कार्बन की संयोजकता जो है वो चार होती है। और संतुलित रासायनिक समीकरण को क्या कहते हैं? तो असंतुलित रासायनिक समीकरण को दोस्तों ये कंकाल रासायनिक समीकरण कहते हैं। ऑप्शन सी कंकाल रासायनिक समीकरण कहते हैं।
इनमें से कौन सी अभिक्रिया उत्पाद के निर्माण के साथ साथ ऊष्मा भी मुक्त करती है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? तो इसका आंसर यानी ये ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया। द्विविस्थापन अभिक्रिया के बारे में कौन सा कथन जो है वो सही है? तो द्विविस्थापन अभिक्रिया के बारे में जो है प्रथम कथन है कि दो अभिकारकों के बीच आयनों का विनिमय, दो अभिकारक के बीच आयनों का विनिमय हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट कि जब किसी अम्ल की किसी क्षारक के साथ अभिक्रिया करके लवण और जल बनाया जाता है तो इस रासायनिक अभिक्रिया को क्या नाम दिया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों यानी ये उदासीन अभिक्रिया हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। चलिए अगला क्वेश्चन है कि उत्प्रेरक के बारे में कौन सा कथन जो है वो सही है? तो उत्प्रेरक के बारे में जो है दोस्तों ये यानी पहला और दूसरा कथन जो है सही है कि वह प्रतिक्रिया की दर को बढ़ाता है और वह सक्रियता ऊर्जा बढ़ाता है, तो एक और दो दोनों सही है। चलिए और इस चैप्टर का लास्ट क्वेश्चन है कि क्या होता है जब सी ओ टू गैस को चूने के पानी में प्रवाहित किया जाता है? तो सी ओ टू गैस को जब चूने के पानी में प्रवाहित करेंगे तो क्या होगा? तो ये विलयन दूधिया हो जाएगा, विलयन जो है ये दूधिया हो जाएगा। अब हम लोग चैप्टर नंबर फाइव जो है इस वीडियो में सोल्यूशन करने वाले हैं। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको थोड़ा सा भी पसंद आ रहा है तो सभी लोग एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके आप लोग अपने व्हाट्सएप ग्रुप या टेलीग्राम ग्रुप में एक बार शेयर कर दीजिएगा। चलिए हम लोग चैप्टर फाइव को सोल्यूशन करते हैं। चलिए अगला चैप्टर का नाम है रेडियो सक्रियता और इसका प्रथम क्वेश्चन है कि परमाणु के भीतर न्यूट्रॉन और प्रोटॉन पर आरोपित बल कहलाता है। तो परमाणु के भीतर जो न्यूट्रॉन और प्रोटॉन पर आरोपित बल होता है उसे नाभिकीय बल कहते हैं। तो ऑप्शन ए नाभिकीय बल हो जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट है कि किसी भी दो वस्तु के बीच लगने वाले बल को गुरुत्वाकर्षण बल कहते हैं। गुरुत्व बल जो होता है वो दो वस्तुओं में एक वस्तु पृथ्वी रहे और वह यानी एक वस्तु पृथ्वी रहे तब गुरुत्व बल जो है वो लगता है। गुरुत्वाकर्षण बल का जो फॉर्मूला होता है capital G M one M two बटे आर स्क्वायर, जबकि जी का मान होता है छः पॉइंट छः सात गुने दस पावर माइनस ग्यारह न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति के जी स्क्वायर हो जाएगा। सार्वत्रिक यानी सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक कैपिटल जी का मान पूरे ब्रह्मांड में कहीं भी नहीं बदलता है, यानी कैपिटल जी का जो मान है ये कहीं भी नहीं बदलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रोटियम, ड्यूटेरियम और ट्राइटियम डैश के प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाले समस्थानिक है। तो ये सभी किसके एक प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाले समस्थानिक है? तो ये हाइड्रोजन के, ये हाइड्रोजन के यानी हाइड्रोजन के प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाले समस्थानिक है। रेडियो सक्रियता शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था?
तो ये मैडम क्यूरी ने किया था, option number B madam Curie ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रेडियो सक्रियता किसका विखंडन है? तो रेडियो सक्रियता जो है दोस्तों ये किसका विखंडन है? तो ये नाभिक का विखंडन है। रेडियोधर्मिता मापी जाती है, तो रेडियोधर्मिता जो है ये मापी जाती है गीगर मोलर काउंटर से। तो ऑप्शन नंबर डी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कौन सा एक रेडियोधर्मी तत्व है? तो रेडियोधर्मी जो तत्व है दोस्तों ये यूरेनियम हो जाएगा, option number B uranium. Next question है कि सबसे हल्का रेडियोधर्मी तत्व कौन सा है? सबसे हल्का रेडियोधर्मी तत्व कौन सा है? तो इसका आंसर हो जाएगा यानी एक विशेष तत्व जिस पर जिसका प्रभाव रेडियो पर, रेडियो पर पड़ता है। सबसे हल्का रेडियोधर्मी तत्व एक विशेष तत्व जिसका प्रभाव रेडियो पर पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि श्रृंखला अभिक्रिया के दौरान नाभिकीय विखंडन में न्यूट्रॉन को अवशोषित करने के लिए जिन तो जिन दो तत्वों का उपयोग किया जाता है वो कौन सा है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों यानी ये हो जाएगा तो बोरॉन और कैडमियम हो जाएगा, option number A. Next question देखते हैं कि कौन सी रेडियोधर्मी तत्व नहीं है? तो रेडियोधर्मी तत्व दोस्तों ये टाइटेनियम नहीं है, जो कि प्लूटोनियम है, यूरेनियम है, थोरियम है और ये टाइटेनियम रेडियोधर्मी तत्व नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कोबाल्ट साठ आमतौर पर विकिरण चिकित्सा में प्रयुक्त होता है क्योंकि यह उत्सर्जित करता है। तो कोबाल्ट साठ जो है ये उत्सर्जित करता है गामा किरण, ऑप्शन सी गामा किरण उत्सर्जित करता है। परमाणु संलयन प्रतिक्रियाएं स्वचालित रूप से होती है, तो दोस्तों ये सूर्य में होती है, ऑप्शन ए हो जाएगा सूर्य। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट चैप्टर जो है हाँ चैप्टर नंबर सिक्स को सोल्यूशन करेंगे। इसमें इतना ही ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दिया गया था। चलिए चैप्टर नंबर जो सिक्स है दोस्तों इसमें ऑक्सीकारक और अवकारक इस चैप्टर का नाम है और इसका प्रथम क्वेश्चन है कि कोई भी अपक्रिया जो अविलय अवक्षेप उत्पन्न करती है उसे क्या कहते हैं? तो जो अविलय अवक्षेप उत्पन्न करती है दोस्तों उसे अवक्षेपण अभिक्रिया कहते हैं। नेक्स्ट है कि अभिक्रिया M G O plus C O मिलकर M G plus C O two इस समीकरण में किस पदार्थ का ऑक्सीकरण हुआ है? तो इसमें जो है कार्बन डाइऑक्साइड का जो है यानी कार्बन डाइऑक्साइड का ऑक्सीकरण हुआ है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑक्सीकरण प्रतिक्रिया में निम्नलिखित में से क्या होता है? तो ऑक्सीकरण प्रतिक्रिया में इलेक्ट्रॉन में कमी होती है, तो ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। एच टू ओ टू में ओ की ऑक्सीकरण संख्या क्या होती है? तो ओ की ऑक्सीकरण संख्या यानी माइनस एक होता है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट है कि खाद्य पदार्थ का ऑक्सीकरण होने से रोकने के लिए इनमें से किस गैस का उपयोग करते हैं? तो दोस्तों ये नाइट्रोजन गैस का उपयोग करते हैं, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नाइट्रोजन जो है एक डैश बनाता है, तो नाइट्रोजन जो है एक आयन बनाता है, तो ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
निम्न तत्वों में से किसमें न्यूट्रॉन नहीं होता है? तो न्यूट्रॉन जो है दोस्तों ये हाइड्रोजन में नहीं होता है। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। न्यूट्रॉन जो है हाइड्रोजन में नहीं होता है। नेक्स्ट की निम्न अभिक्रिया डैश का उदाहरण है। जो अभिक्रिया दिया गया है ये किसका उदाहरण है? तो दोस्तों ये उदासीन अभिक्रिया का उदाहरण है। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका आंसर, उदासीन अभिक्रिया। नेक्स्ट है कि जब शुष्क बुझे हुए चूने को क्लोरीनकृत यानी क्लोरीनकरण होता है तो मुख्य उत्पाद जो है, मुख्य उत्पाद के रूप में क्या बनेगा? तो मुख्य उत्पाद के रूप में दोस्तों ये कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड बनेगा। तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है कि जिंक ऑक्साइड प्लस कार्बन मिलकर zinc plus CO carbon monoxide monoxide बनता है। इस अभिक्रिया में क्या होता है? तो दोस्तों इस अभिक्रिया में जो है ये जिंक ऑक्साइड अपचयित होकर जिंक का निर्माण करता है। नेक्स्ट जो है अभिक्रिया में पूछ रहा है कि इस अभिक्रिया में एच टू ओ टू किसके रूप में कार्य करता है? तो एच टू ओ टू जो है एक अपचायक के रूप में कार्य करता है। नेक्स्ट जो अभिक्रिया दिया गया है और करा उपयुक्त अभिक्रिया में क्या हो रहा है? चलिए तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ये S N C L two ऑक्सीकृत हो रहा है। S N C L two जो है ये ऑक्सीकृत हो रहा है। हाइड्रोजन एवं ऑक्सीजन में से जल का निर्माण उदाहरण कौन है? यानी हाइड्रोजन एवं ऑक्सीजन से जल का निर्माण, तो उदाहरण बताइए। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ये संयोजन अभिक्रिया है। ये कौन सी अभिक्रिया है? तो संयोजन अभिक्रिया है। वह अभिक्रिया जिसमें अभिकारक के बीच आयनों का आदान प्रदान होता है क्या कहलाता है? दोस्तों ये द्विविस्थापन अभिक्रिया कहलाता है, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है कि कौन सा रेडॉक्स अभिक्रिया का उदाहरण नहीं है? तो रेडॉक्स अभिक्रिया का उदाहरण जो है ये ऑप्शन नंबर चार नहीं है। ऑप्शन नंबर चार जो है नहीं है, तो इसका आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यहाँ पे एक अभिक्रिया दिया गया है और करा यह अभिक्रिया इनमें से किसका उदाहरण है? तो ये जो अभिक्रिया है दोस्तों ये अवक्षेपण अभिक्रिया का उदाहरण है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट करा कि कौन सा तापीय विघटन अभिक्रिया है? तो तापीय विघटन अभिक्रिया जो है ये कौन सा है? तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, J Z N C O three से Z N O plus C O two बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डी अभिक्रिया दी गई अभिक्रिया में डैश अपचायक के रूप में कार्य करता है। तो अपचायक के रूप में दोस्तों ये सी ओ कार्य करता है, यानी कार्बन मोनोऑक्साइड। नेक्स्ट क्वेश्चन करा कि उपयुक्त में से कौन सा कथन जो है वो सही है? तो इसमें से हो जाएगा दोस्तों यानी प्रथम जो है कि पीतल जो है तांबा और जस्ता का मिश्रण है, तो ये सही है। नेक्स्ट कह रहा है कि पारदित सम्मिश्रण वह पदार्थ है जिसमें पारा अनिवार्यता सम्मिलित होते हैं, तो ये भी सही है। फिर सेकंड और फोर्थ जो है ये गलत दिया गया है। ये क्वेश्चन जो है दोस्तों रिपीट हो गया है। कौन सा जो है वो सुमिलित नहीं है? चलिए देखते हैं। इसमें जो है प्रथम और यानी और लवणीकरण जो है ये समुद्री जल से संबंधित है, तो ये सही है। प्रतिलोम परासरण जो है पेयजल से संबंधित है, तो ये भी सही है। विकृतीकरण जो है प्रोटॉन से संबंधित है, तो ये भी सही है। जबकि पाश्चुरीकरण जो है ये चाय से संबंधित है, तो दोस्तों ये गलत दिया गया है। ऑप्शन नंबर डी जो है ये गलत है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि मीथेन और क्लोरीन गैस से मिथाइल क्लोराइड का बनना किस प्रकार का अभिक्रिया है? तो दोस्तों ये हो जाएगा यानी ये जो है ये प्रतिस्थापन अभिक्रिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा कि निम्नलिखित द्रवों पदार्थों में से कौन से विद्युत के चालक है? तो विद्युत का चालक कौन सा है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ये सिरका और ये लवण विलयन, लवण विलयन जो है ये विद्युत के चालक है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि कौन सा विद्युत का अच्छा चालक है? तो अच्छा चालक जो है ये ग्रेफाइट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी जो है ये अच्छा चालक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक विलयन में 320 ग्राम जल है, जल में 31 ग्राम नमक है। द्रव्यमान प्रतिशत के अनुसार द्रव्यमान के संदर्भ में विलयन की सांद्रता जो है वो कितना प्रतिशत हो जाएगा? तो 8.83 प्रतिशत हो जाएगा। चलिए कुछ और क्वेश्चन है, कारण निम्नलिखित अभिक्रिया में कौन सा जो है ये किसका उदाहरण है? तो दोस्तों ये जो है उदासीन अभिक्रिया का उदाहरण है। आस यानी आसवन की प्रक्रिया का उपयोग उन तरल पदार्थ के लिए किया जाता है जिसमें डैश होता है। तो दोस्तों इसमें जो है क्वथनांक पर्याप्त अंतर होता है, यानी क्वथनांक का पर्याप्त अंतर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द जो है जल के अणुओं की एक जो है एक वर्णता परागम्य झिल्ली के आर पार गति का वर्णन करता है? तो ये परासरण हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए परासरण। नेक्स्ट है और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है कि किसी पदार्थ की उच्च सांद्रता से निम्न सांद्रता की ओर स्वतः गति करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो दोस्तों ये विसरण कहलाती है, ऑप्शन नंबर सी जो है विसरण कहलाती है। चलिए अब हम लोग अगला चैप्टर सेवन को हम लोग सोल्यूशन करेंगे। चलिए विलयन जो है इसका प्रथम क्वेश्चन है कि इनमें से किस यौगिक में क्रिस्टलीकरण जल नहीं है? क्रिस्टलीकरण जल नहीं है, तो इसका आंसर हो जाएगा यानी बेकिंग सोडा में जो है ये जल नहीं होता है, यानी N A H C O three होता है इसका फॉर्मूला और इसमें जल नहीं होता है। नेक्स्ट है कि टंगस्टन का गलनांक जो है ये कितना होता है? तो टंगस्टन का गलनांक चौंतीस सौ बाईस degree Celsius, option number D जो है चौंतीस सौ बाईस डिग्री हो जाएगा। नेक्स्ट कथन है और कारण है यहाँ पे दिया गया है, तो इसमें जो है प्रथम कथन है कि निर्जल सोडियम कार्बोनेट का उपयोग सोडा एसिड अग्निशामक के रूप में करते हैं, तो ये गलत है। निर्जल सोडियम कार्बोनेट को जल में घोला जाता है और क्रिस्टल जल के दस अणुओं वाले ड्रोन सोडा क्रिस्टल प्राप्त करने के लिए उसका पुनः क्रिस्टलीय किया जाता है, तो ये सही है, यानी कथन जो है सेकंड सही है और फर्स्ट जो है असत्य है।
कोई भी अभिक्रिया जो अविलय अवक्षेप अविलय अवक्षेप उत्पन्न करती है उन्हें डैश कहा जाता है। तो जो अविलय अवक्षेप उत्पन्न करता है उसे क्या कहते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ये उसे अवक्षेपण अभिक्रिया कर, कहते हैं। हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से जल का बनना किसका उदाहरण है? तो ये संयोजन प्रतिक्रिया का उदाहरण है। नेक्स्ट है कि एक तत्व ए जल के साथ अभिक्रिया करके एक विलयन बनाता है जो फिनोफ्थेलिन के विलयन को गुलाबी कर देता है, तब ए के डैश होने की सर्वाधिक संभावना है। तो ए को जो है दोस्तों ये एजी होने का सर्वाधिक संभावना है। नेक्स्ट है कि किसी पदार्थ की उच्च सांद्रता से निम्न सांद्रता की ओर स्वतः गतिमान करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों इसे विसरण कहते हैं, ऑप्शन नंबर सी विसरण कहते हैं। नेक्स्ट है कि बेकिंग पाउडर जो है ये बेकिंग पाउडर का जो है क्या मिश्रण है? तो बेकिंग पाउडर जो है ये बेकिंग सोडा और मृद खाद्य अम्ल का जो है ये मिश्रण है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि उस उस प्रक्रिया का नाम क्या है जिसके कारण जीवित कोशिकाएं को अल्प परासरी विलयन में रखने पर उनके आकार एवं आकृति में विस्तार होने लगता है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों उसे यानी परासरण कहते हैं, ऑप्शन नंबर ए। जब कविता कॉपर सल्फेट का जलीय विलयन लेती है और उसमें एल्युमिनियम के कुछ दाने मिलाती है तो विलयन के रंग बदल जाता है, या डैश के निर्माण के कारण जो है होता है। तो दोस्तों ये जो है A L two S O four का होल ट्वाइस के निर्माण के कारण जो है ये होता है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। डैश कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट है। तो कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट जो है एक प्लास्टर ऑफ पेरिस है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या होता है जब सोडियम क्लोराइड के विलयन में सिल्वर नाइट्रेट का विलयन मिलाया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों यानी ये सिल्वर क्लोराइड का एक सफ़ेद अवक्षेप बनाता है, यानी सिल्वर क्लोराइड का एक अवक्षेप सफ़ेद अवक्षेप बनाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रासायनिक अभिक्रिया के दौरान किसी विलयन में बनने वाला अविलय पदार्थ को डैश कहते हैं। तो उसे यानी अवक्षेप कहते हैं, यानी किसी विलयन में बनने वाला अविलय पदार्थ को अवक्षेप कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सीमा नींबू निचोड़ती है, सीमा नींबू निचोड़ती है और रस को गिलास में एकत्रित करती है। जब वह इसमें थोड़ा जल मिलाती है तो उसमें उसे महसूस होता है कि इसकी खटास कम हो गई है। जल मिलाने से हाइड्रोक्साइड आयनों के सांद्रण पर यानी हाइड्रोक्साइड के आयनों के सांद्रण पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो दोस्तों ये बढ़ जाता है, यानी आयन की सांद्रता जो है वो बढ़ जाती है।
नेक्स्ट कथन कारण बात है इसको। नेक्स्ट है कि अवक्षेपण अभिक्रिया के बारे में कौन सा कथन जो है वो सही है। तो अवक्षेपण अभिक्रिया के बारे में दोस्तों यानी सेकंड कथन सही है कि यह अविलय लवण बनाता है, यह अविलय लवण बनाता है। नेक्स्ट है कि सुनील चावल के आटों का पेस्ट बनाता है और पेस्ट में आयोडीन के विलयन की एक बूंद मिलाता है तो उसे क्या दिखाई देगा? तो दोस्तों उसे जो है पेस्ट का रंग नीला काला हो जाना, पेस्ट का जो रंग होगा वो नीला काला हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर डी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट की एक तत्व ए क्लोरीन के साथ अभिक्रिया करके एक उच्च गलनांक वाला यौगिक ए सी एल निर्मित करता है या यौगिक जल में विलय भी है। तत्व ए के डैश होने की संभावना है, तो तत्व ए का जो है सोडियम होने की संभावना है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। नेक्स्ट है कि सोडियम क्लोराइड के जलीय विलयन का जलीय विलयन को क्या कहते हैं? तो सोडियम क्लोराइड के जलीय विलयन को लवण जल कहते हैं। ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। उदासीन उदासीन विलयन का पीएच मान कितना होता है? तो सात होता है। नेक्स्ट है कि डैश की क्रिया द्वारा सल्फर से सल्फाइड आयन का निर्माण होता है। तो ये अपचयन की क्रिया से सल्फर से सल्फाइड आयन का निर्माण होता है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि एक्स एक जलीय विलयन है जिसका पीएच मान टू पॉइंट सिक्स है, यह दर्शाता है कि विलयन डैश का है। तो ये जो दर्शाता है कि विलयन जो है प्रबल अम्लीय प्रकृति का है। C U C L two विलयन का रंग होगा, तो C U C L two का विलयन का जो रंग होगा नीला और हरा होगा। नेक्स्ट है कि विद्युत अपघटन विधि द्वारा एन ए ओ एच के निर्माण में किस विलयन का उपयोग किया जाता है? तो दोस्तों ये लवण जल का उपयोग करते हैं। ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस विलयन में प्रकाश का प्रकीर्णन हो सकता है? तो प्रकाश का प्रकीर्णन जो है ये कोलाइडी विलयन में हो सकता है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि हाइड्रोक्साइड आयन की उच्च सांद्रता वाले विलयन के संबंध में कौन सा कथन जो है वो सही है? तो हाइड्रोक्साइड आयन की उच्च सांद्रता वाले विलयन में जो है प्रथम कथन सत्य है कि विलयन जो है उच्च पीएच मान वाला क्षारकीय विलयन है। विलयन जो है उच्च पीएच मान वाला क्षारकीय विलयन है, जो कि एलपी और ग्रुप डी 2022 में, एलपी 2018 में दोनों में ये क्वेश्चन पूछा गया है। टमाटर में ऑक्जेलिक अम्ल पाया जाता है, इमली में टार्टरिक अम्ल पाया जाता है, जबकि नींबू में सिट्रिक अम्ल और सेब में मौलिक अम्ल पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें से किस कोलाइडी में तरल प्रक्षेपण माध्यम में ठोस प्रक्षेपित प्रवास्था में होती है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ये सॉल, यानी इनमें से कोलाइडी में तरल प्रक्षेपण माध्यम में ठोस प्रक्षेपित प्रवस्था में होती है, ये सॉल हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक विलयन में 320 ग्राम जल में 31 ग्राम नमक है। द्रव्यमान प्रतिशत संबंध के अनुसार द्रव्यमान के संबंध में विलयन की सांद्रता जो है वो ज्ञात कीजिए। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों यानी 8.83%। नेक्स्ट है कि नेक्स्ट न्यूमेरिकल का ही है, सोना किस अम्ल में घुल जाता है? तो सोना जो घुलता है ये अम्ल राज में, अम्ल राज में घुलता है। क्वार्ट्ज का रासायनिक नाम क्या है? तो इसका रासायनिक नाम यानी सोडियम सिलिकेट होता है। किस विलायक को सार्वभौमिक विलायक के रूप में जाना जाता है? तो दोस्तों ये हो जाएगा यानी पानी को, पानी को सार्वभौमिक विलायक के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसे एक विलयन के रूप में वर्गीकृत किया जा सकता है? तो ये हो जाएगा समुद्री जल को एक विलयन के रूप में जो है वर्गीकृत किया जा सकता है। अगला क्वेश्चन है कौन सा विलयन और विलयन और विलय के संबंध में सही कथन नहीं है? तो इसमें हो जाएगा दोस्तों यानी ऑप्शन नंबर बी कि विलय की कण तल में बैठ जाते हैं और विलयन को आवरण यानी अबाधित अबाधित कर रखा जाता है। तो ये कथन जो है गलत दिया गया है। नेक्स्ट है कि डैश द्वारा सिद्ध किए गए एक नियम के अनुसार इलेक्ट्रोलाइटिक विलयन से गुजरने वाली विद्युत की समान मात्रा से मुक्त विभिन्न पदार्थों की मात्रा उनके रासायनिक समतुल्य भार के समानुपाती होती है। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ये यानी ये माइकल फैराडे हो जाएगा, यानी माइकल फैराडे के अनुसार। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है कि मीठा शीतल पेय का प्रमुख घटक कौन सा है? तो मीठा शीतल पेय का जो प्रमुख घटक है ये कार्बोनेटेड जल, कार्बोनेटेड जल है। यदि हम शुद्ध जल में लवण मिलाते हैं तो इसका क्वथनांक होगा। तो शुद्ध जल में जब नमक मिलाते हैं तो इसका क्वथनांक जो है वो बढ़ जाएगा। सोडा वाटर में किस गैस का उपयोग करते हैं? तो सोडा वाटर में दोस्तों कार्बन डाइऑक्साइड का प्रयोग करते हैं। ऑप्शन बी जो है इसका सही आंसर हो जाएगा, सॉरी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। किस वैज्ञानिक ने पदार्थ की पांचवी अवस्था के लिए जो है कुछ गणना किया था? तो ये सत्येंद्र बोस ने, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सत्येंद्र बोस ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लोहे को कठोर और मजबूत बनाने के लिए किस इसमें क्या मिलाते हैं? तो लोहे को कठोर और मजबूत बनाने के लिए दोस्तों इसमें कार्बन मिलाते हैं। तो ऑप्शन जो है इसका सी करेक्ट हो जाएगा, कार्बन यानी कार्बन मिलाते हैं। नेक्स्ट है कि एक सांद्रण अम्ल को तनु करने के लिए इसमें क्या करना चाहिए? एक सांद्र सांद्रण अम्ल को तनु करने के लिए इसमें क्या करना चाहिए? तो सांद्रण जो है सांद्र अम्ल में पानी को मिलाना चाहिए। तो ये हो जाएगा सांद्र अम्ल में पानी को मिलाएंगे, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। जल में सबसे कम घुलनशील गैस कौन सी है? तो जल में सबसे कम घुलनशील गैस पूछे तो इसका आंसर यानी एन टू हो जाएगा, option number A N two.
ग्लिसरॉल जो अपने क्वथनांक पर विखंडित हो जाता है उसका निम्नलिखित द्वारा शुद्ध किया जा सकता है। तो दोस्तों ये सामान्य दाब पर आसवन के द्वारा जो है इसे शुद्ध किया जा सकता है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि जीवाश्म ईंधन के जलने पर उत्सर्जित होने वाले कार्बन, नाइट्रोजन और सल्फर के ऑक्साइड डैश होते हैं। यानी जीवाश्म ईंधन के जलने पर उत्सर्जित होने वाले कार्बन, नाइट्रोजन और सल्फर के ऑक्साइड डैश होते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ये अम्लीय ऑक्साइड होते हैं, ऑप्शन नंबर सी। चलिए अगला क्वेश्चन है कि आयोडीन एक टिंचर प्रतिरोधी गुण रखता है, यह विलयन निम्नलिखित में से किसको घुलाने पर बनता है? तो ये जो विलयन है दोस्तों ये अल्कोहल में आयोडीन को मिलाने यानी घोलने पर बनता है, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जब सोडियम क्लोराइड के पानी में बने घोल के मध्य से बिजली पारित होती है तो कौन सा उत्पाद बनता है? तो इसका आंसर हो जाएगा यानी सोडियम हाइड्रोक्साइड बनता है। फोटोग्राफी फिल्म से फोटो विकसित करने में किस रासायनिक का उपयोग करते हैं? तो ये सिल्वर ब्रोमाइड का उपयोग करते हैं। नेक्स्ट है कि समुद्री जल के विलवन यानी विलवनीकरण के लिए इस्तेमाल की जाने वाली तकनीकी में से कौन सा है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ये आसवान, ऑप्शन नंबर बी आसवान हो जाएगा। नेक्स्ट है कि डैश सोने का यानी सोने को घोल सकता है, तो सोने को कौन सा घोल सकता है? तो एक्वा रेजिया हो जाएगा, एक्वा रेजिया, जो कि ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है। लासा को पानी के साथ मिश्रित करने पर उसमें यानी लासा को पानी के साथ मिश्रित करने पर उसमें किस रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों इसे गोंद के रूप में, इसे गोंद के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम लोग चैप्टर नंबर आठ का सोल्यूशन करेंगे। चलिए चलिए चैप्टर नंबर आठ का प्रथम क्वेश्चन है कि एनटीपी पर गैस एक्स के दस ग्राम आयतन 5.6 लीटर है, तो एक्स का आणविक भार क्या हो जाएगा? तो एक्स का जो इसका आणविक भार होगा वो 40 केजी हो, होगा। यहाँ पे देखिए पदार्थ का द्रव्यमान 10 ग्राम दिया गया है, आयतन 5.6 लीटर है और आणविक भार पूछा है। तो एक मोल गैस में 22.4 लीटर जो है एनटीपी पर 22.4 लीटर मात्रा होती है, तो डब्लू वन बटे वी वन बराबर डब्लू टू बटे वी टू हो जाएगा, दस बटे फाइव पॉइंट सिक्स, इसलिए डब्लू टू बटे बाईस पॉइंट फोर, तो यहाँ से डब्लू टू जो है चालीस ग्राम निकलेगा। जबकि एस टी पी या एन टी पी पर किसी भी गैस के एक मोल का आयतन जो है वो बाईस पॉइंट फोर लीटर होता है। गैस की मात्रा व्यतिक्रमानुपाती होती है, तो गैस की जो मात्रा व्यतिक्रमानुपाती होती है वो दाब के व्यतिक्रमानुपाती होती है।
विसरण के बारे में जो है वो कौन सा कथन सही नहीं है? तो गैसों के विसरण की दर उसके आयतन आयतन पर निर्भर करती है। दोस्तों ये कथन जो है ये गलत दिया गया है कि गैसों का विसरण की दर उसके आयतन पर निर्भर करती है, जबकि विसरण में कण जो है उच्च सांद्रता से निम्न सांद्रता की ओर गति करती है। गैसों के विसरण की दर ठोस और द्रव की तुलना में अधिक होती है, ये भी सही है। विसरण केवल तभी संभव है जब पदार्थ के कण लगातार गतिमान अवस्था में हो, तो ये भी सही है। तो इस प्रकार जो है ऑप्शन नंबर ए गलत है। कौन सा गैसीय नियम स्थिर तापमान पर गैस के दाब एवं आयतन के मध्य में संबंध को प्रदर्शित करता है? तो ये बॉयल का नियम हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। जिस तापमान पर किसी गैस का आयतन शून्य हो सकता है उसको क्या कहते हैं? तो उसे परम शून्य तापमान कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बॉयल का नियम के अनुसार, यानी बॉयल के नियम के अनुसार नियत तापमान पर दिए गए, यानी बॉयल के नियम के अनुसार, बॉयल के नियम के अनुसार नियत तापमान पर दिए गए किसी गैस के द्रव्यमान के दाब तथा आयतन के गुणनफल स्थिर रहता है, अर्थात P बराबर एन आर टी हो, P बराबर एन आर टी यहाँ पे होगा। सत्ताईस डिग्री सेल्सियस तापमान पर स्थित किसी आदर्श गैस को एक नियत दाब पर तब तक गर्म किया जाता है जब तक कि इस गैस का आयतन दोगुना ना हो जाए। तो गैस का अंतिम तापमान कितना होगा? तो गैस का अंतिम तापमान जो है तीन सौ सत्ताईस डिग्री सेल्सियस हो, हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन विस्तार यानी विसरित नहीं होगा, करा कौन विसरित नहीं होगा? तो इसका आंसर हो, जा, हो जाएगा यानी मेथी पाउडर, मेथी पाउडर हो जाएगा। नेक्स्ट न्यूमेरिकल है और इसका आंसर जो है आठ का बी हो जाएगा यानी सोलह। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस नियम के अनुसार स्थिर तापमान पर गैस का आयतन जो है, स्थिर तापमान पर गैस का आयतन दाब के व्यतिक्रमानुपाती होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा यानी बॉयल के नियम के अनुसार, बॉयल के नियम के अनुसार जो है स्थिर तापमान पर गैस का आयतन जो है वो आयतन जो है दाब के व्यतिक्रमानुपाती होता है। तो ये बॉयल के नियम के अनुसार हो जाएगा। तो आज हम लोग इस वीडियो में एट चैप्टर तक, तक जो है वो सोल्यूशन कर चुके हैं। अब पार्ट टू जब आएगा तो पार्ट टू में जो है बचा हुआ दस चैप्टर जो है पार्ट टू में आप लोग को मिलेगा। तो अभी तक आप लोग फिजिक्स का पार्ट वन और बायोलॉजी का पार्ट वन नहीं देखे हैं तो वो जाके ज़रूर देख लीजिएगा। ये केमिस्ट्री का पार्ट वन भी आ गया है। अब जो है सभी का पार्ट टू आएगा। इसमें यानी हर चैप्टर का यानी हर विषय का दो पार्ट में रहेगा वीडियो, तो आप लोग दोनों पार्ट ज़रूर देख लीजिएगा। तो जितने भी साथी इस वीडियो को देख रहे हैं सभी लोग लाइक कर दीजिएगा और नए हैं तो सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय, जय हिंद, जय भारत।